Well, so good morning, good afternoon, good evening to all of you. कैसे दोस्तों आप सभी लोग? आई होप आप बहुत अच्छे होंगे, ऐसे ही अच्छे और तंदुरुस्त रहिएगा, और मैं भी बहुत अच्छा हूँ। तो दोस्तों आज का सेशन की शुरुआत करते हैं एक पॉजिटिव एनर्जी के साथ। सारे स्टूडेंट्स जो मेरे साथ कनेक्टेड है, एक लंबी सांस लो और कहो जो भी हुआ बहुत अच्छा हुआ, जो भी होगा अच्छा होगा, आए हम कुछ अच्छा करना है। तो इस बार idt में 80 पार, उसके नीचे आपको सोचना भी नहीं है। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे, अ, यस हमारे सेशन की शुरुआत करते हैं। Are you ready? चलो अब यहाँ पे हम रिवीजन करेंगे और रिवीजन के बाद हमारे डिस्कशन को कंटिन्यू करेंगे। हम, अ, चैप्टर 2 पे आए थे, कॉन्सेप्ट ऑफ सप्लाई। अगर कॉन्सेप्ट ऑफ सप्लाई ये चैप्टर में हम देखें तो मैंने, हमने पर्सन की डेफिनेशन देखी थी। अ, यस, रफ में वापस मेरे साथ, मैं आपको स्पेशली टाइम दूंगा, मेरे साथ आपको चार्ट्स रफ में ड्रॉ करना है, ये प्रैक्टिस बहुत डेवलप करना है आपको। टैक्सेबल पर्सन, टैक्सेबल पर्सन में यहाँ पे जहाँ तक देखा जाए रजिस्टर्ड और लायबल टू रजिस्टर्ड, हमने ये कॉन्सेप्ट देखा था। अ, आप वॉलेंट्री रजिस्ट्रेशन भी लेते हो तो आप टैक्सेबल पर्सन हो जाते हो। मतलब जीएसटी में कोई बेसिक एग्जम्पशन नहीं है। जीएसटी में आपको कुछ लिमिट तक विदाउट रजिस्ट्रेशन सप्लाई अलाउ किया है and without payment of tax allow किया है। बट वंस यू रजिस्टर्ड आपको जीएसटी अब जब तक आपके पास रजिस्ट्रेशन है तब तक देना पड़ेगा। हाँ, कैंसिल हो जाए या आप कैंसिल कर दो तो फिर आपको जीएसटी देने की जरूरत नहीं है, पर जब तक रजिस्ट्रेशन आपके नाम के साथ जुड़ा है तब तक आपको हर पाए पे जीएसटी देना पड़ेगा। ये यस डन यहाँ पे। चलो अब, अ, उसके बाद में हमने रजिस्टर पर्सन की डेफिनेशन देखा। इसमें आपको क्या याद रखना है कि जिस आपके पास अगर यूआईएन होगा तो वो केस में आप रजिस्टर पर्सन नहीं कहलाए जाओगे। सप्लायर में कुछ याद रखने की जरूरत नहीं। रिसिपिएंट की डेफिनेशन, चलो रिसिपिएंट की डेफिनेशन ट्राई करो। यहाँ पे रिसिपिएंट की डेफिनेशन ट्राई करो, रफ में इमेजिन करो और ट्राई करो। चलो डू इट, डू इट। चलो रफली आपने देखा होगा ऐसा कंसिडरेशन एंड कंसिडरेशन नहीं है, कंसिडरेशन है, कंसिडरेशन नहीं है, कंसिडरेशन है तो जो कंसिडरेशन दे रहा है, नहीं है तो जिसको हमने गुड्स डिलीवर्ड किया या सर्विस जिसको रेंडर की, ओके सर्विस जिसको रेंडर की और उसका एजेंट भी उसमें कंसिडर। ऐसा रफ में बार बार ट्राई करना। ओके, उसके बाद में यहाँ पे टैक्सेबल सप्लाई, हाँ ये चार्ट ट्राई करो, टैक्सेबल सप्लाई वाला बिना देखे ट्राई करो, ये चार्ट बिना देखे ट्राई करो, सोचो उसके ऊपर। चलो डू इट, बिना देखे ट्राई करो। ट्राई किया आपने बिना देखे?
ट्राई कर लिया। जो मुझे ओडीपीडी में देखे वो पॉज करके ट्राई करना, ओके पॉज करके ट्राई करना, पर ये करो, हाँ इग्नोर मत करना। वेरी गुड। सप्लाई, सप्लाई दो टाइप के, टैक्सेबल और नॉन टैक्सेबल सप्लाई। देखो मैं आपको कहूँ क्या, मैं पढ़ा रहा हूँ लेकिन सिर्फ पढ़ाने से सब्जेक्ट में इंटरेस्ट जो है, ओके, आ, हाँ मैं थोड़ा इसको अदर वे में बोलता हूँ कि पढ़ाने से आपको इंटरेस्ट तो क्रिएट होगा, लेकिन उसमें आपको वैल्यू एडिशन तभी होगी जब आप अपने तरफ से उसमें कुछ ऐड करोगे, बार बार रिपीट करोगे, बार बार रिवाइज करोगे, तो ये आपके लिए बहुत ज़रूरी है। तो नॉन टैक्सेबल सप्लाई जब भी इस एक्ट में वर्ड यूज़ करूँ तो छः सप्लाई ही नॉन टैक्सेबल बोले जाएंगे, और टैक्सेबल सप्लाई अगर हो तो ये चारों टैक्सेबल सप्लाई है, मतलब लेवी है, किसी पे टैक्स देना है, किसी पे गवर्नमेंट इंसेंटिव देगा, ओके नील रेट, रेट ही नील है पर टैक्सेबल है, और एग्जाम भी टैक्सेबल है, क्योंकि हम एग्जाम उसको ही कर सकते हैं जो टैक्सेबल है। ध्यान सुनिएगा, हम एग्जाम उसको ही कर सकते हैं जो टैक्सेबल है। I hope you understood. Now ये तो था बेटा ओके सप्लाई। और मेरे क्लास में मैं पहले ही कह देता हूँ, मेरे क्लास में आपका सब्जेक्ट का इंटरेस्ट और आपकी सब्जेक्ट की डेप्थ धीरे धीरे बढ़ेगी, इसलिए मैं वो टीचर नहीं हूँ कि पहले क्लास में इंप्रेस कर दूँ और फिर कोर्स भगा दूँ। हाँ, लेकिन जैसे जैसे मेरा क्लास करोगे, ये आपको फील आ गया होगा, जैसे जैसे आप मेरा क्लास करते जाओगे, आगे आगे बढ़ते जाओगे, आप डेप्थ पकड़ते जाओगे, ये अगर फील आया होगा, जिसको भी ऑनेस्टली फील आया होगा, एफ टाइप कीजिएगा, ओके फील का एफ टाइप कीजिएगा। बस मैं आपको इतना कहना चाहूँगा कि मेरे क्लास में आपको ग्रेजुअली, इसलिए आपको किसी को रेफर भी करना है तो ये वर्ड्स में रेफर करना कि देख भाई ओके ये टीचर ऐसा नहीं है कि वो पहले लेक्चर में इंप्रेस कर दे, पर तू जैसे जैसे आगे बढ़ेगा ओके वैसे वैसे तेरा डेप्थ ओके यहाँ पे बढ़ते जाएगा। यस, नॉन टैक्सेबल सप्लाई, तो जहाँ तक देखा जाए जो नॉट लेविएबल टू टैक्स है, उसके बाद में एग्जाम सप्लाई। नेक्स्ट अगर हमने देखा तो सेक्शन सेवन, सेक्शन सेवन। अब आप एक काम करो, मुझे ऐसा चार्ट बना के दो, ओके रफली मेरे साथ बनाओ, रफली मेरे साथ बनाना है ये चार्ट, हाँ रफ में लो। यहाँ पे सेक्शन नाइन वन, ओके सेक्शन नाइन वन में अगर आप देखोगे, चलो करो मेरे साथ ड्रॉ, पहले तीन पार्ट बनाओ, पहले तीन पार्ट बनाओ, पहला ओके पहले तीन पार्ट बनाओ, पहला <laughs> यहाँ पे नालायक किशन <laughs> यहाँ चलो यहाँ पहला लो लेवी, दूसरा असेसमेंट एंड तीसरा कल okay person liable to pay tax, liable to pay tax. उसके बाद में लेवी में करो तीन पार्ट, लेवी में थ्री पार्ट्स करो। क्या था लेवी में थ्री पार्ट्स? यहाँ पे पहला चार्ज, यस, दूसरा वैल्यू और तीसरा रेट। आए रफ में बना आपका chart, charge, value and rate. Charge में रफ में लिखो इंट्रा या इंटर, ऐसा लिखो खुद को भी नहीं समझ में आना चाहिए। सप्लाई ऑफ गुड्स या supply of services, okay, intra और inter state supply of goods और सर्विसेज। एक्सेप्ट, एक्सेप्ट यहाँ पे जस्ट छह प्रोडक्ट लिख दो, सिक्स प्रोडक्ट नहीं आएगा। उसके बाद में वैल्यू, वैल्यू में लिखो सेक्शन फिफ्टीन में फिक्स होगा। Rate, rate notified by government, notified by CG on recommendation of council, but maximum, maximum twenty, twenty and forty. Okay, so यहाँ पे <clears throat> उसके बाद में असेसमेंट, सॉरी असेसमेंट नहीं कलेक्शन है, यहाँ पे आएगा कलेक्शन। करो करो करो, मैं आप चाहता हूँ कलेक्शन। और कलेक्शन में रफ में आप बना रहे हो तो अ, एक मिनट, एक मिनट, हाँ। कलेक्शन में बेटा ध्यान दो, ध्यान दो, प्लीज प्लीज ध्यान दो, कोई टाइम पास नहीं। अभी कोई भी थॉट दिमाग में होगा तो सबको बाजू में रखो, ध्यान दो। कलेक्शन, कलेक्शन प्रिस्क्राइब होगा, प्रिस्क्राइब होगा। और person liable to pay tax तो कौन होगा? टैक्सेबल पर्सन। यहाँ तक आगे आप चार्ट बनाते बनाते। अब सप्लाई यानी क्या, तो सप्लाई यानी क्या, ऐसे करो, हाँ ऐसा एरो बताओ। सेक्शन सेवन, सेक्शन सेवन मतलब यहाँ से जन्म होता है, ओके, यहाँ से स-, इस गंगा से, सेक्शन नाइन की गंगा से सप्लाई की रिवर निकलती है। ओके, तो ये सप्लाई वर्ड यूज कर लिया लेवी में, तो what do you mean by supply. तो यहाँ से उपज हुआ सेक्शन सेवन का। अब सेक्शन सेवन जो है, ओके, इसका जो उपज हुआ है वहां से, ओके सेवन वन, ओके बनाओ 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 मेरे साथ रफ में बनाओ। Section seven one seven two, seven one include rough में बनाओ और seven two exclude, seven two exclude. Seven one include में जहां तक देखा जाए <coughs> हम्म, सप्लाई इंक्लूड्स, इंक्लूड्स में दो पार्ट, इंक्लूड्स में दो पार्ट, ओके कंसिडरेशन है, विदाउट कंसिडरेशन है, ओके कंसिडरेशन है, विदाउट कंसिडरेशन है। इसमें दो पार्ट किए थे हमने, seven one A, okay seven one B, आपको याद होगा तो seven one A seven one B, और ये विदाउट कंसिडरेशन सेवन वन सी, जिसके नीचे हमें शेड्यूल वन देखना है, जिसके हमें नीचे शेड्यूल वन देखना है। क्लियर? सेवन वन ए आ रहे हो आप, फ्लो में आ रहे हो, पूरा पूरा नाइन के साथ कनेक्शन होते जा रहा है। ओके, ये नाइन से बहुत सारी, ये ये मेन हमारी गंगा है, इससे बहुत सारी रिवर निकलेगी, सप्लाई की, गुड्स की, वैल्यू की, रेट की। ओके, और ये जो है यहाँ पे seven one A, seven one A जो है all forms of supply, supply of goods या supply of services. All form बड़ा इंपॉर्टेंट वर्ड है। ओके, रफ में लिखते जाओ, ऑल फॉर्म बड़ा इंपॉर्टेंट वर्ड है, सप्लाई ऑफ गुड्स और सप्लाई ऑफ सर्विसेज। इसमें ओके चार क्यूमुलेटिव कंडीशंस है। Okay, such as, such as okay sale, transfer, barter, exchange, lease, rental, disposal, हाँ, मेड और अग्रीड टू बी मेड, ऐसा रफ में ड्रॉ करते जाओ, मेड और agreed to be made for consideration in the course और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस। मैं जब पढ़ता था इतनी प्रैक्टिस किया मैंने ऐसे चार्ट कनेक्शन की, और ये बड़े चार्ट सिस्टम का डेवलपमेंट ही मेरे से हुआ है। आज आप बहुत जगह बड़ा चार्ट सिस्टम देखते हो, ओके सब कुछ देखते हो, ये उपज ही मेरे से है। मैं अपनी तारीफ नहीं कर रहा हूँ, जो है वो सच आपको बता रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे <clears throat> कंसिडरेशन, बिल्कुल कंसिडरेशन की डेफिनेशन। अब आप क्या करोगे जब आप ये चार्ट बना रहे हो, ओके, और हमने इसके लिए, अ, अ, टू एंड हाफ पेज रखा हुआ है, तो आप स्टिकी नोट्स लेके या चार्ट में कंसिडरेशन की डेफिनेशन यहाँ अटैच कर दोगे, यानी एक अलग पेज पे लोगे और कंसिडरेशन यानी क्या यहाँ अटैच कर दोगे। कंसिडरेशन यानी क्या, तो अगर आपका <clears throat> कंसिडरेशन का चार्ट याद होगा तो कंसिडरेशन दो पार्ट में डिवाइड होता है, ए एंड बी। ओके, रफ में, रफ में तैयार करो, ए और B, money otherwise act forbearance. Okay, क्या तो in respect of, in respect of, in response to और फॉर इंड्यूसमेंट ऑफ एसओजी और एसओएस। ओके, दो चीजें इसमें नहीं आएगी, क्या नहीं आएगी, सब्सिडी नहीं आएगी। ओके, रफ में सब्सिडी नहीं आएगी, और दूसरा बेटा यहाँ पे डिपॉजिट्स नहीं आएगा जब तक वो एडजस्ट नहीं होता है। चलो, तो ये हमने यहाँ पे देख लिया था। इस तरह से गंगा बहते जाएगी, बड़े-बड़े चार्ट बनते जाएंगे, चैप्टर वाइज चार्ट बनते जाएंगे, बड़े-बड़े चार्ट बनते जाएंगे। ओके, यहाँ से छोटे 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 नदी नाले भी निकलेंगे, जैसे गुड्स का, सर्विस का, गुड्स और सर्विस का चार्ट अगर आपको याद होगा तो आप एक छोटे से पेज पे बना के यहाँ अटैच कर सकते हो, एक बड़ा चार्ट बना सकते हो। गुड्स और सर्विस का चार्ट आपको याद होगा तो goods, service. Okay, goods means any kind of movable property, service means, okay, service means, means anything other than goods. दोनों में से कॉमन क्या एक्सक्लूजन है, तो मनी और सिक्योरिटी कॉमन एक्सक्लूजन है। दोनों में स्पेशल इंक्लूजन क्या है, ओके, अगर आपने रिवाइज किया होगा तो दोनों में स्पेशल इंक्लूजन क्या है, चार्ट सामने रखो। ओके, इसमें एक्शनेबल क्लेम है और ग्रोइंग क्रॉप्स वगैरह है, और इसमें separate consideration for use of money है। ओके, दूसरा कन्वर्जन ऑफ मनी है, और टू फैसिलिटेट और arranging the transaction of securities है। बस ऐसा भी फ्लो आपने ड्रॉ किया डेली बेसिस पे जब तक क्लास हमारा चालू है, इनफ इनफ, आप कॉन्सेप्ट से कनेक्टेड हो, कॉन्सेप्ट से कनेक्टेड हो। और ये सिर्फ ये सब्जेक्ट में नहीं बेटा, आप बहुत सारे सब्जेक्ट में यूज कर सकते हो। और आपको सच बता दूं, आ, जैसे मैंने इन सब्जेक्ट में डीटी, idt और लॉ अच्छा स्कोर किया, आप भी इसमें अच्छा स्कोर कर सकते हो। ओके, ऐसा फ्लो बना के बार बार। ओके, चलिए यहाँ पे ये था। चलिए ये फोर अच्छा लगा बेटा, <clears throat> अच्छा लगा होगा तो ए टाइप करो। <laughs> चलो, ये गुड्स का डेफिनेशन हमने कंप्लीट किया था, उसके बाद में सर्विस का डेफिनेशन कंप्लीट किया था। कुछ इंपॉर्टेंट बातें होगी तो मैं रिवाइज कर लूंगा। मीनिंग ऑफ मनी में सिर्फ इतना याद रखना, न्यूमिस्टिक वैल्यू अगर जिसकी होगी तो वो मनी के डेफिनेशन में, न्यूमिस्टिक वैल्यू होगी तो वो मनी के डेफिनेशन में नहीं आएगा। उसके बाद में यस, हाँ, ये एक पॉइंट याद रखना, मनी में कमर्शियल पेपर्स और सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट बैंक्स के कवर होते हैं। उसके बाद में इंटरेस्ट का ये चार्ट याद रखना, इंटरेस्ट का ये जो चार्ट है इसमें इंटरेस्ट जो लोन एडवांसेस और डिपॉजिट है एक्सेप्ट क्रेडिट कार्ड का इंटरेस्ट, वो अभी फिलहाल वो सब सर्विस है, आई रिपीट, बोलो एक बार मेरे साथ, वो सर्विस है बट फिलहाल एग्जाम्प्टेड है। दूसरा, अगर ये जो है interest on delay payment of consideration for SOG और एसओएस।
एसओजी और एसओएस, तो ऐसे केस में यहाँ पे जहाँ तक देखा जाए तो वो वैल्यू में टैक्स आता है और हम वैल्यूएशन चैप्टर में देखेंगे। Delay payment of consideration, securities में अगर आपको कुछ याद रखने लायक है तो ये टेबल, ये टेबल पे सवाल पूछा जा सकता है। फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट, फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट, ये डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट्स है। वैसे तो अगर ये स्क्वायर ऑफ हो जाते हैं तो जीएसटी नहीं आता है, लेकिन अगर इसमें कमोडिटी डिलीवर्ड करना पड़ा तो फिर GST as a commodity, as a supply of goods उसके ऊपर आएगा। सिक्योरिटी डेप्ट, ओके, ये सिक्योरिटीज मानी जाएगी और, अ, transaction in instrument like swap और फॉरेन एक्सचेंज, ओके, ये भी सिक्योरिटीज मानी जाएगी और उसके ऊपर जीएसटी नहीं आएगा। तो एक टेबल ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। Security lending scheme CBIC circular है कि अगर आप किसी को सिक्योरिटी लेंड करते हो तो वो फैसिलिटेट और arranging the transaction in security माना जाएगा, सर्विस माना जाएगा और उसके ऊपर सप्लायर को जीएसटी देना पड़ेगा। अगर होल्डिंग कंपनी ने सब्सिडरी कंपनी में शेयर होल्ड करके रखे तो वो सर्विस में नहीं जाएगा, वो सिक्योरिटीज होल्ड करके मानी जाएगी और उसके ऊपर जीएसटी नहीं आएगा। चलिए फिर various form of supply, sale, transfer, barter, ये डेफिनेशन जीएसटी में वैसे कोई भी इंपॉर्टेंट नहीं है। रीजन ये है क्योंकि जब उन्होंने कह दिया किसी भी फॉर्म का सप्लाई हो, ओके, यहाँ पे गुड्स और सर्विस का, वो यहाँ पे सप्लाई माना जाएगा और जीएसटी आएगा, इसलिए ये रेफरेंस के लिए ठीक है। लेकिन मैं कह दूं कि आपको कंसिडरेशन मिला किसी भी बात का तो आइदर वो गुड्स होना चाहिए, अगर वो उसमें मूवेबल प्रॉपर्टी नहीं होगी तो वो सर्विस में क्लासीफाई हो जाएगा। Okay, I hope you understood. उसके बाद में agreed to be made, agreed to be made पे स्पेशल डिस्कशन किया था। मैंने कहा था कि आपको अगर एडवांस मिलता है तो एडवांस पे जीएसटी आता है, यानी जो मंथ में एडवांस मिला वो मंथ में जीएसटी आ जाएगा। लेकिन इस बात का ध्यान रखें कि गवर्नमेंट ने एक नोटिफिकेशन इश्यू किया, वो नोटिफिकेशन नंबर है 66/2017, जिसमें गुड्स के एडवांस पे फिलहाल रोक लगाई हुई है। यानी अगर गुड्स का एडवांस मिलता है तो जीएसटी आपको तब देने की जरूरत नहीं है, आपको जीएसटी तब देना पड़ेगा ओके जब एक्चुअली, सुनने, तब देना पड़ेगा जब एक्चुअली आप इनवॉइस इश्यू करोगे। लेकिन सर्विस का एडवांस होगा तो वो सिचुएशन में आपको जीएसटी एडवांस पर भी देना पड़ेगा। ओके, नोटिफिकेशन के बारे में और इन डेप्थ में पढ़ेंगे, इसके प्रैक्टिकल इश्यूज पढ़ेंगे, ओके, प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे in the chapter time of supply. Consideration, okay, consideration की आपको तीन बातें याद रखनी है। ओके, पहला तो कंसिडरेशन क्लॉज ए में आपको पेमेंट फॉर्म में आएगा, फिर वो उसमें आपको मनी आएगा, अदरवाइज आएगा। दूसरा एक्शन फॉर्म में आएगा, एक्शन में एक्ट या फॉरबिरेंस जिसकी मॉनेटरी वैल्यू कंसिडरेशन मानी जाएगी। ओके, वो आपको मनी, अदरवाइज, एक्ट या फॉरबिरेंस जो है, ये चार consideration in relation to your supply आ सकता है, in response to your supply आ सकता है और for inducement of your supply आ सकता है। ओके, बहुत थिन लाइन डिफरेंस है इंड्यूसमेंट का। एक केस स्टडी आपको मैं समझाना चाहूंगा, शायद आपकी और अंडरस्टैंडिंग और एक प्रैक्टिकल अप्रोच से आपको बताना चाहूंगा। अभी बहुत सी बार ये सवाल उठता है और ये एडवांस रूलिंग में भी सवाल गया कि भाई ये जो, अ, डीलर्स को, जैसे बड़ी-बड़ी कंपनीज अपने डिस्ट्रीब्यूटर्स को, डीलर्स को इंड्यूस करती है ओके सेल्स बढ़ाने के लिए, यानी बहुत सी बार यहाँ पे, दो मिनट बेटा, हाँ जस्ट टू मिनट्स।
चलो ठीक है, एक इंड्यूस करती है अपना सेल्स बढ़ाने के लिए, इंड्यूस करती है अपना सेल्स बढ़ाने के लिए मतलब क्या कि भाई आप अगर ये टारगेट अचीव करोगे तो हम आपको 10 क्वांटिटी फ्री देंगे। तो या बहुत सी बार डिपार्टमेंट ये कहता है कि ये 10 क्वांटिटी जो फ्री है ये रियल सेंस में फ्री नहीं है, ये इंड्यूस किया गया सेल्स बढ़ाने के लिए, ओके, जिसके अगेंस्ट में एक्शन ये कंसिडरेशन है कि वो टारगेट अचीव कर रहा है। तो ऐसे केस में ये जो 10 क्वांटिटी फ्री दी गई, बोनस दिया गया, इंसेंटिव दिया गया, इस इंसेंटिव्स जो आप क्वांटिटी में दे रहे हो, गुड्स के फॉर्म में दे रहे हो, सर्विस के फॉर्म में दे रहे हो, उस पर जीएसटी आना चाहिए क्योंकि ये इंड्यूसमेंट है। लेकिन इसके ऊपर अभी कोर्ट की क्लैरिटी नहीं है। अभी कुछ एडवांस रूलिंग का कहना है कि नहीं, it's a type of sales promotion, वो कंप्लीटली फ्री सप्लाई है और ये जो डिस्काउंट दिए जाते हैं, इंसेंटिव दिए जाते हैं, वो सेक्शन 15(3 में सब के जीएसटी नहीं आता है। कुछ एडवांस रूलिंग ये आई है लेकिन क्लैरिटी नहीं है कि वो इंड्यूसमेंट है या सेक्शन 15(3 डिस्काउंट का बेनिफिट्स है। अभी फिलहाल एग्जाम में अगर ऐसा कुछ आया तो मैं आपको सेक्शन 15(3 रेफर करने का होगा और सेक्शन 15(3 में एज अ डिस्काउंट इंसेंटिव उसका डिडक्शन मिलेगा, वो फ्री सप्लाई माना जाएगा और उस पर जो सीबीआईसी के क्लैरिफिकेशन है उसके ऊपर जीएसटी फिलहाल नहीं आएगा। अभी कोई क्लैरिटी ना होने की वजह से एग्जाम में आपको तो ये लिखना है कि ऐसा कोई पॉइंट आया तो ये फ्री सप्लाई है और ये इंड्यूसमेंट में नहीं आएगा और इसके ऊपर जीएसटी नहीं लगेगा। पता नहीं फ्यूचर में इसके ऊपर ओके क्या होता है। जहां तक है भाई साहब एडवांस रूलिंग बहुत सारी है, ओके अलग अलग है, ओके मैं जो कह रहा हूँ वो समझ लो। आपको सर्च करना है तो आप गूगल में सर्च कर सकते हो रिगार्डिंग टू दिस। उसके बाद में नेक्स्ट जहां तक देखा जाए तो ये हमने इंड्यूसमेंट के बारे में देखा। उसके बाद में दो बातें आपको बहुत अच्छे से लर्न कर लेनी है। गवर्नमेंट की सब्सिडी और डिपॉजिट, गवर्नमेंट की सब्सिडी ये वैल्यू में ऐड नहीं होगी, ओके इवन दो पैसा मिल रहा है, कंसिडरेशन मिल रहा है, पर वो कंसिडरेशन नहीं माना जाएगा। सीएमए में एक क्वेश्चन आया था कि लोकल बॉडी से सब्सिडी मिली। अब आपके दिमाग को क्या, ओके, दिमाग में क्या फिट कर दिया कि गवर्नमेंट, गवर्नमेंट आप लोकल बॉडी समझ लेते हो, समझ लो मैं कोई एक्टिविटी कर रहा हूँ और म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन से मुझे सब्सिडी मिली, म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन से अगर मुझे सब्सिडी मिलती है तो वो ऐड होगा, क्योंकि उन्होंने स्पेसिफिकली कहा है सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट की सब्सिडी एक्सक्लूड होगी। ओके, तो ख्याल रहे अगर म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन से मिलती है तो वो वैल्यू में कंसिडरेशन माना जाएगा, प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन से मिलती है तो वो वैल्यू में कंसिडरेशन माना जाएगा। उसके बाद में डिपॉजिट्स <clears throat> जब तक आप एडजस्ट नहीं करते हो तब तक <clears throat> उसके ऊपर वो कंसिडरेशन नहीं बोला जाएगा। पर ख्याल रहे ये डिपॉजिट में दोनों कवर होते हैं, रिफंडेबल और नॉन रिफंडेबल दोनों भी इस डिपॉजिट में कवर किए जाएंगे। नॉन रिफंडेबल में रीजनेबल बेसिस पे आप टैक्स प्लानिंग कर सकते हो। डन, ओके, टैक्स प्लानिंग कर सकते हो। उसके बाद में हमने इंड्यूसमेंट का एग्जाम्पल देखा था। हाँ, फ्री सप्लाई में।
आपको ये क्लैरिफिकेशन अच्छे से जाना है। ये चैरिटेबल सेक्टर को ये क्लैरिफिकेशन बहुत ज्यादा अफेक्ट करता है। डोनेशंस, डोनेशन पे ओके कब टैक्स आता है और कब नहीं आता है। ओके, डोनेशन चैरिटेबल ट्रस्ट या कोई भी रिलीजियस ट्रस्ट में ध्यान रहे, अगर डोनेशन में क्विड प्रो क्वो ओके अगर होगा, मतलब ऑब्लिगेशंस हो गए ओके कि भाई ये करना पड़ेगा, एक तरह का एडवर्टाइजमेंट होगा, प्रमोशन होगा, तो फिर वो डोनेशन पे जीएसटी आएगा। पर अगर जस्ट वॉलंटरी डोनेशन है और उसमें कोई ऑब्लिगेशन नहीं है, और जो भी हमने नेम प्लेट वगैरह लगाई ये एक्ट ऑफ फिलान्थ्रोपी है, एक्ट ऑफ ग्रेटिट्यूड है, पर उसमें कोई ऑब्लिगेशन नहीं था, तो वो सप्लाई फॉर कंसिडरेशन नहीं माना जाएगा। और सप्लाई फॉर कंसिडरेशन नहीं माना जाएगा तो जीएसटी नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि ये क्लैरिफिकेशन इतना अच्छा है, ये कहता है कि दोनों चीजें होगी तो ही जीएसटी लगाएंगे। पैसा मिला, जस्ट पैसा मिला इसलिए जीएसटी नहीं लगाएंगे, या ओके यहाँ पे आपने सप्लाई किया पर कंसिडरेशन नहीं है, जीएसटी नहीं लगाएंगे। दोनों कॉन्ट्रेक्चुअल रेसिप्रोसिटी होना चाहिए in the course of business. चलिए ओके, ये हमने देखा। आ, उसके बाद में एक केस ये भी आया था कि जब कोई आर्टिस्ट है गैलरी में अपना ओके आर्ट स्टैचू वर्क भेज रहा है तो रिमूवल के वो तो वो सप्लाई नहीं, क्योंकि वहां तो कंसिडरेशन है नहीं, नहीं ओके तो रिमूवल के बाद वो सप्लाई नहीं, जब लेकिन जब वो एक्चुअली सेल होगा वहां से उस वक्त वो सप्लाई माना जाएगा। ओके, फिर और कुछ सीबीआईसी क्लैरिफिकेशन देखे थे, इसमें से ये क्लैरिफिकेशन कुछ इंपॉर्टेंट है कि आपने वारंटी पीरियड में ऐसा केस स्टडी आ सकता है कि भाई मशीन बेचा और फिर वारंटी पीरियड में स्पेयर्स एडिशनल सप्लाई किए जिसकी वैल्यू ओके यहाँ पे वन लाख है। बहुत सारे स्टूडेंट मिस्टेक क्या कर देंगे, स्पेयर्स वारंटी इस पीरियड में फ्री दिए तो वो वन लाख वैल्यू दी, वैल्यू में ऐड कर देंगे। नहीं बेटा, वारंटी पीरियड में फ्री सप्लाई किया ओके वो विदाउट कंसिडरेशन है, उसके ऊपर जीएसटी नहीं आता है। ओके साथ साथ में ओके रिलीजियस ट्रस्ट में अगर आपने ओके कुछ चार्ज भी किया होगा पर वो not in the course of business है, वो बिजनेस नहीं माना जाएगा, इसलिए उसके ऊपर जीएसटी नहीं आएगा। तो ये सारी बातें हमने यहाँ पे डिस्कस की और ये हमारा ओके रिवीजन कंप्लीट हुआ। मजा आया होगा तो एमजेड एमजेड टाइप करो। जस्ट अ मिनट। चलिए दोस्तों अब आते हैं नेक्स्ट डेफिनेशन पे, और हमारी नेक्स्ट डेफिनेशन रहेगी इन द कोर्स और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस। जैसे मैंने अभी अभी तक हम सेक्शन सेवन वन ए ही देख रहे हैं भाई, अगर आपको याद होगा तो सेक्शन सेवन वन ए में पहला such as such as sale, transfer, barter, exchange etcetera, made और एग्रीड टू बी मेड हमने देख लिया, ओके कंसिडरेशन होना चाहिए ये भी देख लिया, और ये सारी चीजें बिजनेस में होनी चाहिए। तो ये चारों कंडीशन क्यूमुलेटिव कंडीशन है, ये सारी प्रेजेंट होगी तो ही सप्लाई माना जाएगा और तो ही जीएसटी का करंट लगेगा। चलो इन द कोर्स और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस देखते हैं वो क्या कहते हैं। GST and commercial transaction. GST primarily applies to commercial transaction, underline GST एक बिजनेस टैक्स है और आपके ट्रांजैक्शन कमर्शियल पर्पस के होंगे तो वो केस में जीएसटी आएगा। Making it crucial to determine whether supply fall within the course और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस। ठीक है, Next, exclusion of personal supplies, very important. जैसे मैंने आपको कहा जीएसटी एक कमर्शियल ट्रांजैक्शन है और आपका transaction in the course of business और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस होना चाहिए। तो इसका एक मीनिंग भी आता है और इससे एक मैसेज भी आता है। मैसेज अगर आप लेते हो तो मैसेज ये आता है कि supplies made by individual in their personal capacity, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, made by individual in their personal capacity do not fall under GST unless they align with the definition of business. अगर किसी ने सप्लाई किया होगा, सेल किया होगा, पर वो in the course of business नहीं किया, पर्सनल कैपेसिटी में किया, तो इसके ऊपर जीएसटी नहीं आएगा, नहीं आएगा। अब देखो ये कैसे जानना कि वो पर्सनल कैपेसिटी में, ओके, और वो बिजनेस में नहीं है, क्योंकि अगर आपने पर्सनल कैपेसिटी में किया होगा तो जीएसटी नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि वो in the course of business नहीं है। तो सबसे पहले समझ लेते हैं in the course of business क्या, बिजनेस की डेफिनेशन समझ लेते हैं इन जीएसटी। बिजनेस की डेफिनेशन क्या है, क्योंकि अगर आपको बिजनेस की डेफिनेशन समझ गई तो डेफिनेटली ओके आपको फिर ये कंक्लूड करना आसान हो जाएगा कि in the course of personal capacity क्या होती है। तो चलो आ जाते हैं बिजनेस की डेफिनेशन पे। तो understanding of in the course और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस ये समझना जरूरी है। तो बिजनेस की डेफिनेशन यहां चलिए देखते हैं, आ जाओ। बिजनेस इंक्लूड्स। अब अगर आप ये बिजनेस की डेफिनेशन देखते हो, ठीक है, यहां पे <clears throat> तो थोड़ा सिंप्लीफाइड वर्ड में मैंने नोट्स में दिया हुआ है। ओके, यहाँ पे बेर एक्ट का जो डेफिनेशन है सिंप्लीफाइड इसमें मैंने दिया हुआ है। टाइटल दिया है डाइवर्स एक्टिविटी। भाई बिजनेस में बहुत सारी डाइवर्स एक्टिविटी आती है, ये टाइटल मेरे बनाए हुए हैं, ठीक है, आपको बेर एक्ट में नहीं मिलेंगे, पर टाइटल्स आपको याद रखने के लिए। Diverse activities, it encompasses a wide range of activities such as trade, commerce, manufacture, profession, vocation, adventure, wager और एनी सिमिलर एक्टिविटी। लास्ट में ओपन है। अगर कोई ट्रेडिंग एक्टिविटी करता है बिजनेस है, कमर्शियल एक्टिविटी करता है बिजनेस है, प्रोफेशनल करता है बिजनेस है, वोकेशनल कभी कभी करता है <coughs> बिजनेस माना जाएगा। <coughs> इतनी डाइवर्स एक्टिविटी ले लेना। एडवेंचरस एक्टिविटी करता है गोवा में या फिर कहीं हिल स्टेशन पे बिजनेस है। वेजर, वेजर मतलब हॉर्स रेस में बेटिंग लगाना, ओके, वेजरिंग एक्टिविटी करता है बिजनेस है। और लास्ट में तो कह दिया any other similar activity business है। ख्याल रहे सिर्फ सेल परचेस करना बिजनेस है, यहां तक अपने धारणाओं को रिस्ट्रिक्ट मत करना, अपने परसेप्शन को रिस्ट्रिक्ट मत करना, थोड़ा और इसके बाहर जाओ। मतलब मेरा कहना क्या है, अगर आप सेल परचेस नहीं भी कर रहे होगे पर मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं, मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं तो वो भी बिजनेस है, <coughs> मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं वो भी बिजनेस है।
ओके, मैं डेफिनेशन बिजनेस की पढ़ा रहा हूं और बिजनेस ये वर्ड बहुत जगह यूज किया क्योंकि जैसे रजिस्ट्रेशन करना है तो जहां से आप ऑर्डिनरी बिजनेस करते हो वो प्रीमाइस का रजिस्ट्रेशन करना है। मतलब ओके, बिजनेस करते हो का मतलब क्या है, जहां आप मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हो, कोई फैक्ट्री है, वहां से सेल नहीं हो रहा है भाई, वहां इंटरमीडिएट गुड्स बन रहा है। अब वहां इंटरमीडिएट गुड्स बन रहा है तो वो सिचुएशन में भी उसको बिजनेस माना जाएगा। ओके, तो manufacture, profession, vocation, adventure, wager या any similar activity regardless whether it is conducted for profit motive और नॉट. समझ लो ये बड़ी ओके इंपॉर्टेंट लाइन है। जनरली आपके दिमाग में क्या फिट हुआ है, आपके दिमाग में ये फिट हुआ है कि भाई बिजनेस मतलब activity carried out with an intention to earn the profit. नहीं, ओके, जीएसटी में बिजनेस की डेफिनेशन ऐसी मत लेना। जीएसटी की डेफिनेशन बहुत ही डाइवर्सिफाइड है और उसमें तो आखिरी में ये कह दिया है कि यहाँ पे उसमें प्रॉफिट मोटिव हो या ना हो। ओके, तो इसका लॉजिक भी समझ लो। प्रॉफिट मोटिव हो या ना हो मतलब क्या, अगर आपने कोई गुड्स बेचा और आपने डेड स्टॉक निकालने के बेचे, बेचा या आपने less than cost of production में बेचा, जीएसटी तब भी आएगा। आप ये नहीं कह सकते हो सर इसमें तो प्रॉफिट मोटिव नहीं था, कोई चैरिटेबल ऑर्गेनाइजेशन सेल कर रही है, प्रॉफिट मोटिव नहीं था। नहीं भाई, चैरिटेबल ऑर्गेनाइजेशन भी पर्सन है, टैक्सेबल पर्सन 20 करोड़ के बाद, 20 लाख के बाद होगी, ओके, जब वो रजिस्ट्रेशन के लिए लायबल हो जाएगा और वो अगर उनका प्रॉफिट मोटिव हो या ना हो, ओके, उनकी एक्टिविटी बिजनेस मानी जाएगी। तो इतना स्कोप बढ़ा दिया कि आपने लॉस में भी कुछ गुड्स बेचा तो भी आपके प्राइस पे जीएसटी आएगा, दैट्स ऑल। ओके, उसमें प्रॉफिट मोटिव हो या ना हो ये नहीं देखा जाएगा। चलिए, अगर आपको ये समझ में आया होगा तो क्लॉज ए टाइप कीजिएगा, क्लॉज ए टाइप कीजिएगा। नाउ क्लॉज बी, अब देखो पहला क्लॉज ए में उन्होंने हमारे सामने वड़ा पाव रख दिया, मेन बात उन्होंने कह दी, ओके, कि भाई क्लॉज ए ये मेन बात है। इसके साथ साथ अब चटनी मिर्ची वगैरह जो है बाकी चीजें हम बिजनेस में ऐड करेंगे। अब छोटी छोटी एक्टिविटी ओके वो बिजनेस में ऐड कर रहे हैं और जीएसटी का स्कोप बढ़ा रहे हैं। पर पहले डाइवर्सिफाइड एक्टिविटी उन्होंने कवर कर ली, डाइवर्सिफाइड एक्टिविटी कवर कर ली। अब उसके साथ साथ वाली एक्टिविटी वो कवर करने वाले हैं, जिसके एग्जांपल्स मैं डेफिनेटली यहां लूंगा। जैसे okay, related activity, any activity और ट्रांजैक्शन इन कनेक्शन विथ और इंसिडेंटल और ancillary to sub clause A. Sub clause A में ओके यहाँ पे जो हमने डिफाइन किया, लेट्स टेक एग्जांपल ट्रेड, हमने सब क्लॉज ए में कहा, कॉमर्स कमर्शियल एक्टिविटी हमने सब क्लॉज ए में कहा, मैन्युफैक्चर हमने सब क्लॉज ए में कहा, और इससे okay related connected, okay related connected कोई एक्टिविटी होगी तो वो भी बिजनेस का पार्ट माना जाएगा। आप इस बात से नहीं बच सकते कि भाई ये तो मेन एक्टिविटी नहीं है हमारी, ये तो चलो बिजनेस करते करते ये भी कर लिया हमने, रिलेटेड एक्टिविटी कर लिया, ओके, तो वो, वो उससे आप नहीं छूट सकते, वो भी in the course of business माना जाएगा और गवर्नमेंट उस पर भी जीएसटी लगाएगी। तो सर ये रिलेटेड कनेक्टेड एंसिलरी ओके ये एक्टिविटी मतलब क्या, रिलेटेड कनेक्टेड एंसिलरी।
ओके, अ, ये कनेक्टेड एक्टिविटी ने क्या, चलो बता देता हूँ। जैसे ओके, एक सिंपल एग्जांपल लेता हूँ। ओके, एक मैन्युफैक्चरर है, फाइनल फिनिश गुड्स बनाता है, मेन है उसका फिनिश गुड्स बनाना, बेचना। पर कभी-कभी क्या है, कोई पुरानी मशीनरी, मशीनरी थी, वो सेकेंड हैंड हो गई, स्क्रैप हो गई, देखो स्क्रैप भी बनाया वहां पे, और उसने वो स्क्रैप सेल कर दिया मशीन का। अब मशीन का स्क्रैप सेल करना उसका मेन बिजनेस नहीं है, उसकी मेन ट्रेडिंग एक्टिविटी नहीं है, मेन प्रोफेशन मैन्युफैक्चरिंग नहीं है, लेकिन ओके अब वो जो मशीन थी, मशीन बेच दिया उसने। ओके, इवन दो ये मेन बिजनेस नहीं है बट कनेक्टेड टू बिजनेस है, ओके, इंसिडेंटल टू बिजनेस है, ओके, आइदर बिजनेस से कनेक्टेड होगा, ओके, या इंसिडेंटल होगा या एंसिलरी होगा। मतलब क्या, कनेक्टेड मतलब जनरली ये कनेक्टेड ये वर्ड मैसेज देना है, देता है कि प्रोडक्ट के साथ ये चीज करनी पड़ती है, वो कनेक्टेड हो जाता है। इंसिडेंटल मतलब करनी नहीं पड़ती है पर जनरली हम करते हैं, ओके, वो इंसिडेंटल हो जाता है। व्हाट रेट में भी ज्यादा डेप्थ में मत जाओ, बस अभी इतना समझ लो कि कनेक्टेड एक्टिविटी होगी, इंसिडेंटल एंसिलरी एक्टिविटी होगी, तो वो केस में वो बिजनेस के डेफिनेशन में आएगी, वो बिजनेस के डेफिनेशन में आएगी। एक एग्जांपल देता हूं मेरा वापस, ओके, अ, जैसा मेरा प्रोफेशन है ट्रेनिंग एंड कोचिंग, मैं क्लासेस लेता हूं, पर कभी-कभी क्या हो जाता है कि ओके बेंचेस जो है पुराने बेंचेस हम सेल कर देते हैं। अब पुराने बेंचेस सेल करना मेरा मेन बिजनेस नहीं है, बट वो बेंचेस मैंने असेट का पार्ट बनाया, बिजनेस की असेट है वो, और बिजनेस की असेट मैंने बेची तो ये कनेक्टेड टू बिजनेस है। तो जो भी चीजें जो आपने बिजनेस के खर्चे बताए हैं, बिजनेस की असेट बताई है, अगर वो चीजों का आपका सेल ट्रांजेक्शन होता है फॉर कंसिडरेशन, ओके, तो वो भी सप्लाई माना जाएगा और वो इंसिडेंटल टू बिजनेस माना जाएगा, कनेक्टेड टू बिजनेस माना जाएगा और उसके ऊपर जीएसटी आएगा, उसके ऊपर जीएसटी आएगा। तो दोस्तों ओके, अ, जैसे मेन ट्रेनिंग है, साथ साथ में मैं टेस्ट सीरीज देता हूँ, ओके, ये, अ, इंसिडेंटल एक्टिविटी है, एंसिलरी एक्टिविटीज है, okay, main okay training coaching services है, उसके साथ साथ मैं आपसे इंक्रिप्शन का पैसा लेता हूँ, इंक्रिप्शन जो आपको सॉफ्टवेयर दे रहा हूँ वो इंसिडेंटल एक्टिविटी है, okay, in the course of business है, okay, related to my business है। तो ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल है, ओके, तो ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल है कि जहां पे in the course of business बोला जाएगा और या <clears throat> कनेक्टेड एक्टिविटी पे जीएसटी आएगा। तो ओल्ड फर्नीचर या scrap by trader of mobile shop business बोला जाएगा। ओल्ड मशीनरी मैन्युफैक्चर ने बेच दी, अब ये मैन्युफैक्चर ने ओल्ड मशीनरी बेच दी, देखो हमारा कोड भी मैच हो रहा है, ओके, मैन्युफैक्चर ने ओल्ड मशीनरी बेच दी, तो ऐसे सिचुएशन में वो इंसिडेंटल और कनेक्टेड टू बिजनेस बोला जाएगा। डन। तो अब मैंने पढ़ाया, आपने, मैंने जिस तरह से पढ़ाया उस तरह से आपने ले भी लिया कि भाई हाँ okay, connected to ancillary activity. इसको दूसरे परसेप्शन से भी पढ़ाया जा सकता है कि ओके, जो एक्टिविटी, जैसे मैंने अभी आपको ये कहा कि connection, incidental, ancillary activity, okay, जो बिजनेस से रिलेटेड है, ओके, वो यहां पे कंसीडर किया जाएगा। डन। ये समझ में आया कि नहीं आया? अरे बोलो।
अब इसमें मैं आपके साथ एक केस शेयर करना चाहूँगा, और वो कौन सी, अ, अ, इसको थोड़ा अलग वे से समझते हैं। वो केस शेयर करना चाहूँगा, सीएसटी का केस था, और इसको अलग परसेप्शन से समझते हैं तो और मजा आएगा। क्या अलग परसेप्शन से समझते हैं? सीएसटी का केस था और सीएसटी में भी बिजनेस की डेफिनेशन यही थी, सेंट्रल सेल्स टैक्स में बिजनेस की डेफिनेशन यही थी। केस था बालाजी ट्रस्ट ओके वर्सेस, अ, यहाँ पे central sales tax department. Okay, Tirupati Balaji trust जो थी वो लड्डू सेल कर रही थी, और लड्डू व्हाट ओके यहाँ पे कॉन्ट्रेक्चुअल रेसिप्रोसिटी में, अ, अ, सेल कर रही थी, जिसे हम क्विड प्रो क्वो कहते हैं। मतलब जो यहाँ पे पैसा देगा, डोनेट करेगा, उनको ही लड्डू दिए जाएंगे। ओके, क्विड प्रो क्वो में कि भाई जो पैसा देगा उनको ही लड्डू दिए जाएंगे, लड्डू कोई वॉलेंट्री नहीं दिए जा रहे थे कि भाई ओके आप पैसा दो मत दो लड्डू लेके जाओ, पैसा दो मत दो लड्डू लेके जाओ। हाँ, अगर ऐसा होता कि पैसा दो या मत दो लड्डू लेके जाओ, तो ऐसे केस में क्विड प्रो क्वो नहीं था। लेकिन जहां तक देखा जाए, ये केस ध्यान से सुनना, लेकिन जहां तक देखा जाए तो यहां पे सीएसटी डिपार्टमेंट, पुराना केस है पर मैं समझाऊंगा आपको, सीएसटी डिपार्टमेंट ने बालाजी ट्रस्ट, क्योंकि बहुत बड़ा रेवेन्यू था तिरुपति बालाजी ट्रस्ट का लड्डू पे, तो इतना बड़ा अमाउंट ओके देख के सीएसटी डिपार्टमेंट के मन में भी लड्डू फूटा और उन्होंने कहा कि बॉस अगर हम इस पे सीएसटी लगा सके तो डिपार्टमेंट का बहुत बड़ा रेवेन्यू हो जाएगा। ओके, तो केरला गवर्नमेंट का बहुत बड़ा रेवेन्यू हो जाएगा। तो ऐसे केस में जहां तक देखा जाए, सॉरी, सॉरी, हाँ, सीएसटी डिपार्टमेंट का जो है बहुत बड़ा यहाँ पे रेवेन्यू हो जाएगा। तो अब देखो क्या हुआ, ध्यान से सुनना कि, अ, सीएसटी डिपार्टमेंट ने यहाँ पे नोटिस भेजा तिरुपति बालाजी ट्रस्ट, ओके, और नोटिस भेजा कि भाई आपको जो है इस लड्डू जो आप सेल कर रहे हो वो क्विड प्रो क्वो में है, और क्विड प्रो क्वो में होने की वजह से ओके वो supply for consideration, sale for consideration माना जाएगा और उसके ऊपर जीएसटी आ जाएगा। तो वहां से रिप्लाई आया, जो भी उनका काउंसलर होगा उन्होंने, उसने बहुत अच्छा रिप्लाई दिया कि जहां तक है हमारा sale in the course of business ही नहीं है, हमारा सेल इसलिए in the course of business नहीं है क्योंकि ये लड्डू बेचना हमारा कोई बिजनेस है ही नहीं। तो डिपार्टमेंट ने कहा ऐसे कैसे, लड्डू बेचना क्यों आपका बिजनेस नहीं है, ओके आप कंसिडरेशन ले रहे हो, पैसा ले रहे हो। तो जहां तक देखा जाए तो यहां पे टेम्पल वालों ने ये अपना कंटेंशन रखा कि जो यहां पे लोग आते हैं, श्रद्धालु आते हैं, वो श्रद्धालु यहां पे लड्डू लेने के लिए नहीं आते, क्या हमारी लड्डू शॉप नहीं है, वो यहाँ भगवान की पूजा करने आते हैं, उनका ट्रस्ट होता है, आस्था और के दर्शन लेने आते हैं। और जब वो यहाँ पे इस एक्टिविटी के आ-, लिए आ रहे हैं, उसके साथ साथ लड्डू दिए जा रहे हैं। मतलब लड्डू देना हमारी मेन एक्टिविटी नहीं है, लड्डू इंसिडेंटल एक्टिविटी है और एंसिलरी एक्टिविटी है। तो सीएसटी डिपार्टमेंट ने फिर वो बात पकड़ ली कि ठीक है, मानते हैं कि लड्डू देना आपकी मेन एक्टिविटी नहीं, क्योंकि कोई आपकी स्वीट शॉप तो नहीं है। ओके, ध्यान सुनना, ओके, यस यस, मेरे से गलती हो गई। ओके, यहाँ पे आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट, अ, मेरे से गलती हो गई, not Kerala government, Andhra Pradesh government. Okay, तो जहाँ तक देखा जाए लड्डू देना, जहाँ तक देखा जाए ये कोई हमारी स्वीट शॉप तो नहीं है, वो तो एंसिलरी एक्टिविटी है। जो श्रद्धालु आ रहे हैं दर्शन लेने, तो जहाँ तक देखा जाए तो आ, बेटा एक चीज समझ लो, हाँ मैं तुम्हारे क्वेश्चंस में इन्वॉल्व हो रहा हूँ, मैं अपनी केस स्टडी छोड़ रहा हूँ और मैं आपको ये कह रहा हूँ कि प्लीज़ प्लीज़ मेरी रिक्वेस्ट है, जब मैं फ्लो में हूँ ना तब क्वेश्चन नहीं डालना, जब मैं आपको पूछूँ ना तब डालो, नहीं तो मैं रिदम तोड़ दूंगा और रिदम मेरा टूट गया कि उसकी ब्यूटी खत्म हो जाएगी। मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है, और जो चीज़ चल रही है ओके उस पर सवाल पूछो। पुराने सवाल अगर जो चीज़ हो चुकी है, पुराने सवाल जो है ओके, जब मैं आपको कहूँ क्वेश्चन पूछो तब पूछना, क्लियर? अब जैसे लड्डू, मैं यहाँ पे लड्डू एक्सप्लेन कर रहा हूँ और तुम वेजर पे चले गए, कोई कनेक्शन है लड्डू का और बेटिंग का? वेजर यानी बेटिंग, रेस बेटिंग, रेस पर बेटिंग लगाया जाता है, वेजिंग किया जाता है, इसका कोई कनेक्शन है भाई? ओके, तो वापस आते हैं हमारे डिस्कशन पे। तो लड्डू जो है यहाँ पे आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट जो है, सॉरी सीएसटी डिपार्टमेंट जो है, यहाँ पे सीएसटी डिपार्टमेंट ने कहा कि नहीं नहीं, लड्डू जो है हाँ ठीक है वो कनेक्टेड एक्टिविटी है, एंसिलरी एक्टिविटी है, वो भी तो बिजनेस के डेफिनेशन में आती है, क्लॉज बी में आती है, क्योंकि सेम डेफिनेशन सीएसटी में थी। तो ऐसे सिचुएशन में जहां तक देखा जाए तो आपको चलो मेन एक्टिविटी नहीं तो रिलेटेड एक्टिविटी है, इन कनेक्शन टू है, ओके इंसिडेंटल टू है, आपने क्विड प्रो को में दिया है तो आपको जीएसटी आ जाएगा। अब देखो यहां पे ध्यान से सुनना, तो यह टेम्पल के काउंसिलर ने यह पॉइंट रखा कि हाँ वो इंसिडेंटल है, कनेक्टेड है, एंसिलरी है, पर लॉ ये कहता है बिजनेस के स्कोप में वही इंसिडेंटल एक्टिविटी आएगी, कनेक्टेड एक्टिविटी आएगी जो क्लॉज ए से रिलेटेड है, जो क्लॉज ए से रिलेटेड है। मतलब आप कोई भी इंसिडेंटल एक्टिविटी बिजनेस में नहीं ला सकते, वो एक्टिविटी ट्रेड से कनेक्टेड होना चाहिए, मतलब मेन ट्रेड होना चाहिए, मेन मैन्युफैक्चर होना चाहिए, ओके मेन ट्रेड होना चाहिए, मेन मैन्युफैक्चर होना चाहिए, मेन प्रोफेशन होना चाहिए। तो अगर आप मेन एक्टिविटी करते वक्त इंसिडेंटल कर रहे हो, सुनना, मेन एक्टिविटी करते वक्त इंसिडेंटल कर रहे हो तो वो बिजनेस में आएगी। यहां हमारा मेन एक्टिविटी जो है ओके कोई ट्रेड नहीं है, श्रद्धालु आ रहे हैं, दर्शन ले रहे हैं, ओके वो कोई बिजनेस नहीं है। श्रद्धा करना, दर्शन लेना, पूजा करना, ये कोई बिजनेस नहीं है।
तो ऐसे सिचुएशन में उससे रिलेटेड एक्टिविटी, जब मेन ही बिजनेस नहीं है तो उससे रिलेटेड एक्टिविटी कैसे आएगी बिजनेस में? अग्रीड बाय द कोर्ट। और यहाँ पे कोर्ट ने डिसीजन दिया कि यस, इवन दो सेल होगा लड्डू का, इवन द क्विड प्रो क्वो होगा, even though something in return होगा, लेकिन ये बिजनेस के स्कोप में नहीं आता है, ओके ना रिलेटेड के स्कोप में आता है, इसके ऊपर जीएसटी, इसके ऊपर सीएसटी नहीं आएगा, तब सीएसटी था। वही कॉन्टेक्स्ट में अगर जीएसटी पढ़े तो बेटा यस, इंसिडेंटल एंसिलरी एक्टिविटी, अगर ये तब ये डेफिनेशन तब पिक्चर में आएगी जब तुम मेन ट्रेड कर रहे हो, मैन्युफैक्चर कर रहे हो। एडवेंचर, एडवेंचर में समझना क्या है भाई? ओके, एडवेंचर में गोवा गए, गोवा में आप पैराशूट में बैठे, वो एडवेंचर है। ओके, आप क्रूज शिप में बैठे, वो एडवेंचर है। आप सी शोर पे मस्ती कर रहे हो, वो एडवेंचर है। ओके, तो कोई वो एक्टिविटी एडवेंचर जो है कर रहा है, आप ओके हिल स्टेशन पे गए, कुछ एडवेंचरस एक्टिविटी कर रहे हैं, स्नो, अ, स्नो पे एडवेंचरस एक्टिविटी कर रहे हैं, इन और उससे दूसरा कोई दूसरा मीनिंग नहीं है। अगर यही एडवेंचर का मीनिंग है कि ये एडवेंचर एक्टिविटी कोई करता है तो वो भी बिजनेस माना जाएगा। ओके, नहीं नहीं, सिमिलर एक्टिविटी में भी नहीं जाएगा। कोर्ट ने ये माना कि जब तुम किसमें ले रहे हो, एंसिलरी, एंसिलरी ये क्लॉज बी में तभी आएगा, ओके, एंसिलरी एक्टिविटी क्लॉज बी में तभी आएगा जो ए से आपकी मेन होना चाहिए, तो एंसिलरी बिजनेस का पार्ट मानी जाएगी। आई होप आपको समझा होगा। ओके, आई होप आपको ये बात समझी होगी। तो ये था रिगार्डिंग टू रिलेटेड एक्टिविटी। चलिए, तो क्लॉज बी मैं भाई कोर्ट ने डिसीजन बिल्कुल सही दिया, मैं फेवर में हूं, बस डिस्कशन को यहीं रोकते हैं क्योंकि मैं भी कोर्ट के बियॉन्ड नहीं जा सकता। ओके डन। ओके, ये था क्लॉज बी। अब आ जाओ क्लॉज सी में, अब आ जाओ क्लॉज सी में। Any activity or transaction in the nature of subclause A, whether or not in their volume, frequency, continuity, regularity of such transaction. ठीक है, अभी ट्रेंडिंग एग्जांपल लेता हूँ। नेचर ऑफ एक्टिविटीज, अब वो नेचर का होगा तो ट्रे-, ओके, ट्रेंडिंग एग्जांपल लेता हूँ। भाई मैं idt पढ़ाता हूँ, idt face to face classes पढ़ाता हूँ, ऑनलाइन क्लासेस पढ़ाता हूँ। अब ये जो idt का नॉलेज मेरे प्रोफेशन से, वोकेशन से, बिजनेस से आया है। अब किसी ने मुझे कहा कि सर आप यूट्यूब पे एक आपका वीडियो दो और idt के कुछ केसेस आप शेयर करो। ये मेरी फ्रिक्वेंट एक्टिविटी समझ लो नहीं है, वैसे तो मैं फ्रिक्वेंटली करता हूँ, लेकिन एग्जाम्पल लो मेरी कोई फ्रिक्वेंट एक्टिविटी नहीं है।
रेगुलर एक्टिविटी नहीं है, कंटिन्यूटी में एक्टिविटी नहीं है, फ्रीक्वेंसी में नहीं है, पर मैं मेरा नॉलेज यूज कर रहा हूँ, यूट्यूब पे वीडियो आ रहा है और वो वीडियो सब्सक्रिप्शन के बेस पर है, तो ऐसे केस में ओके लॉ ये कहता है कि अगर, अगर आपका कोई भी एक्टिविटी या ट्रांजैक्शन जो क्लॉज ए के नेचर से आया है, जो तुम्हारे ट्रेड से कनेक्टेड है, प्रोफेशन से कनेक्टेड है, उसके नेचर से एक्सट्रैक्ट हुआ है, और वो आप हो सकता है कि रेगुलर नहीं कर रहे हो, फ्रीक्वेंसी में नहीं कर रहे हो, कभी-कभी करते हो, और उससे अगर कंसिडरेशन मिलता है तो वो सिचुएशन में आपको जीएसटी देना पड़ेगा। एग्जाम्पल के तौर पे बहुत अच्छा एग्जाम्पल दे रहा हूं, मुझे बहुत सी बार कॉलेजेस में गेस्ट लेक्चर के लिए बुलाया जाता है फॉर idt, और उसका मुझे कोई ऑनररी अमाउंट मिलता है। सवाल यह है कि उसका जो मुझे ऑनररी अमाउंट मिल रहा है, क्या उस पर भी जीएसटी आएगा? Answer is yes, clause C में, क्योंकि ये जो मैं वहां पे लेक्चर ले रहा हूं ये मेरे प्रोफेशन से नॉलेज आया हुआ है, मेरे ट्रेड से, मैन्युफैक्चर से नॉलेज आया हुआ है। ओके, ट्रेड से, मैन्युफैक्चर से नॉलेज आया हुआ है, और ये जब मैं वो एक्टिविटी वहां एग्जीक्यूट करता हूं, जो ऑनररी अमाउंट मिलता है, ओके, वो in the nature of clause A है। इवन दो मैं फ्रीक्वेंसी में नहीं करता हूं, मेरा मेन बिजनेस नहीं है, ओके, वो एक्टिविटी मैं कंटिन्यूटी में नहीं करता हूं, पर यस वो in the course of business मानी जाएगी। गवर्नमेंट ने किसी, किसी चीज को छोड़ा नहीं, सब कवर कर लिया भाई। नाइन, नाइन क्लॉजेस पढ़ाने वाला हूं मैं बिजनेस में, हर फैसेट गवर्नमेंट कवर कर रही है। बस गवर्नमेंट आपको सिंपल वर्ड में ये कहना चाहती है कि मुझे जीएसटी चाहिए, मुझे जीएसटी चाहिए। दोस्तों मैं आपको ये बता दूं कि मैंने खुद देखा है, यूट्यूब पे देखा है, बहुत से ओके टीचर्स नए नए आए हैं, ये बिजनेस की डेफिनेशन दो दो लाइन में खत्म करते हैं। हाँ, this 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 incidental this this this, पर एक एक वर्ड का इंपॉर्टेंस है सच में कहूँ तो आपको। नाउ दूसरा एक एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे ये बंदे की मोबाइल शॉप है, ये बंदे की मोबाइल शॉप है, मेन बिजनेस एक्टिविटी मोबाइल बेचना है, इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट्स बेचना है, ठीक है। अब ये बंदे के पास एक्सपीरियंस है 20 साल का, और ये 20 साल का एक्सपीरियंस ये आ गया। अब ओके, ये समझ लो ये सेम बिजनेस चालू करना चाहता है, ये इसके पास गया, बोला कि भाई मैं सेम बिजनेस चालू करना चाहता हूँ मेरे सिटी में, प्लीज आप मुझे एडवाइस या कंसल्टेंसी दो कि ये बिजनेस कैसे सेटअप करना अब और बिजनेस को कैसे बढ़ाना। अब ये बंदे ने कहा देख भाई वैसे तो मेरा मोबाइल का बिजनेस है, पर तू अगर मेरे से स्पेशल नॉलेज चाहता है तो मैं 5 लाख रुपए लूंगा, तुझे एडवाइस देता हूँ। एडवाइस देना इसका बिजनेस नहीं है, ये कोई फ्रीक्वेंसी में ट्रांजेक्शन वॉल्यूम में नहीं करता है, लेकिन वो एडवाइस क्लॉज ए के नेचर से जन्मी है, वो एडवाइस उसके ट्रेड प्रोफेशन से जन्मी है। क्यों ना वो एक बार दे, कभी कभी दे, ओके, पर कभी कभी अगर दिल में ये ख्याल आता है तो उस पर भी जीएसटी लगता है। ओके, तो ऐसे केस में ओके।
<clears throat> तो अगर यूट्यूब की एक्टिविटी आप कर रहे हो और आपको पैसा मिल रहा है, कंसिडरेशन मिल रहा है, फ्री होगा, कंसिडरेशन नहीं तो जीएसटी नहीं, पर अगर आपको कंसिडरेशन मिलता है तो वो इंसिडेंटल, एंसिलरी या क्लॉज सी में in the nature of clause A मानी जाएगी और इसके ऊपर जीएसटी लगता है। आज सारे इन्फ्लुएंसर पे जीएसटी आता है। ओके, जो भी कंसिडरेशन यूट्यूब से मिल रहा है सब पे जीएसटी आता है। ओके, तो ध्यान रहे। नाउ ये था क्लॉज सी। उसके बाद में हाँ क्लॉज डी में आ जाओ, goods and services for commencement और क्लोजर। यहां पे थोड़ा इस क्लॉज को ऐसा पढ़ते हैं, सप्लाई और acquisition of goods including capital goods, including capital goods and services in connection with commencement और क्लोजर ऑफ बिजनेस। सबसे पहले तो ओके, यहाँ पे दो word, commencement connected to acquisition, closure connected to supply. Sir okay, आपको भी ऐसा करना हो तो कर सकते हो। जैसे एक्विजिशन, एक्विजिशन एंड सप्लाई, ठीक है, commencement of business and closure of business. आपने input capital goods, okay, input capital goods, business start करने के लिए एक्विजिशन किया, मैं वर्ड्स को अरेंज कर रहा हूं, या बिजनेस क्लोज होने के बाद सप्लाई किया, ओके ओके सप्लाई किया। तो देखो वो क्या कहते हैं, सप्लाई और acquisition of goods including capital goods and services. Even आपने कोई गुड्स खरीदा, कैपिटल गुड्स खरीदा या कोई सर्विसेज खरीदी, ओके, हो सकता है आपने एक्विजिशन किया हो, हो सकता है आपने सप्लाई किया हो, इन कनेक्शन विथ कमेंसमेंट और क्लोजर ऑफ बिजनेस, मतलब ये भी activity in the course of business मानी जाएगी। सर थोड़ा समझाओ ना। ओके बताता हूँ, ये पिक्टोरियल प्रेजेंटेशन से देखो, आप फैक्ट्री सेटअप कर रहे हो और ये फैक्ट्री सेटअप करने के लिए बॉस आपको मशीनरी और रॉ मटेरियल लग, लग रहा है। इनिशियल कमेंसमेंट के लिए आपने कोई भी गुड्स खरीदा, कोई भी गुड्स खरीदा या कोई भी कैपिटल गुड्स खरीदा फॉर कमेंसमेंट ऑफ बिजनेस, ये आपका कमेंसमेंट है, यहां लिख दो ऊपर, ओके, ये कमेंसमेंट है और for commencement of business, okay, आपने कोई गुड्स खरीदा, वो भी in the course of business माना जाएगा। सर ये तो ऑब्वियस है, कोई गुड्स बिजनेस के लिए खरीदा तो in the course of business माना जाएगा। भाई गवर्नमेंट ने क्लैरिफाई किया, क्यों? क्योंकि पुरानी केसेस को ध्यान में रखते हुए कुछ बातें सामने आई थी।
डिपार्टमेंट ने ये सवाल उठाए थे पुराने इसमें, डिपार्टमेंट ने ये सवाल उठाए थे कि भाई ये जो गुड्स खरीदे थे तब तो आपने बिजनेस स्टार्ट ही नहीं किया, तब तो आपने कोई ट्रेड भी नहीं किया, तब तो आपने कोई मैन्युफैक्चर भी नहीं किया। ओके, क्योंकि जब खरीदा तब तो चालू हो रहा था, कौन सी ट्रेडिंग हुई, कौन सा बिजनेस हुआ, इसलिए ऐसे केस में ये जब गुड्स खरीदे गए थे तब बिजनेस नहीं था। ओके, तो वो goods in the course of business नहीं माने जाएंगे। जैसे इन सिंपल वर्ड मैं आईटीसी चैप्टर का एक एग्जांपल लेता हूं। आईटीसी चैप्टर में सेक्शन 16 कहता है कि रजिस्टर्ड पर्सन को आईटीसी तभी मिलेगा जब उसने गुड्स खरीदे होंगे बिजनेस के लिए। और हम बिजनेस की डेफिनेशन देख रहे हैं, और ये बिजनेस की डेफिनेशन सिर्फ सप्लाई के लिए नहीं देख रहे, पूरे एक्ट के लिए देख रहे हैं। जब जब भी इसके आगे बिजनेस वर्ड आएगा ये सारी एक्टिविटी को ध्यान में रखा जाएगा, ये सारी एक्टिविटी को ध्यान में रखा जाएगा। ओके, अब बिजनेस का वर्ड आईटीसी में भी आएगा, और आईटीसी लॉ क्या कहता है, अगर आपको इंटर लेवल का कुछ याद होगा तो आप आईटीसी लॉ ये कहता है कि अगर आपने गुड्स खरीदा और वो in the course of business खरीदा तो ही आईटीसी मिलेगा। सवाल ये पैदा हो गया कि ये जब गुड्स खरीदे थे तब मेरी कोई बिजनेस एक्टिविटी नहीं चल रही थी, क्योंकि ओके फैक्ट्री सेटअप हो रही थी। अब ओके उसके बाद हमने बिजनेस चालू किया, तो सवाल ये है कि क्या ये गुड्स खरीदे हुए in the course of business बोले जाएंगे? Acquisition of goods before commencement of business, क्या वो भी in the course of business बोले जाएंगे? हाँ, क्लॉज डी के हिसाब से अगर कोई गुड्स आप एक्वायर करते हो इंक्लूडिंग कैपिटल गुड्स या कोई सर्विसेज आप एक्वायर करते हो ओके फॉर द कमेंसमेंट, तो वो भी in the course of business बोले जाएंगे। आई होप यू अंडरस्टूड। या फिर आपने फैक्ट्री क्लोज कर दी, क्लोजर, ओके आपने फैक्ट्री क्लोज कर दी, क्लोज करने के बाद कुछ मशीनरीज पड़ी हुई थी, पांच साल से मशीनरी उसमें पड़ी हुई थी, पांच साल बाद आपने मशीनरी सप्लाई किया, ओके आपको लिखना है तो वहां लिख सकते हो, पांच साल बाद ये मशीनरी आपने सप्लाई किया, तो जब आप पांच साल बाद सप्लाई कर रहे हो तब आप ये पॉइंट उठा सकते हो कि सर जब मैंने मशीनरी बेचा तब तो मेरा बिजनेस ही नहीं था, ओके और मेरा बिजनेस नहीं था तो अब मेरे पे जीएसटी नहीं आएगा। नहीं साहब, ओके क्लोजर ऑफ बिजनेस होने के बाद भी अगर आप उस बिजनेस का कोई गुड सप्लाई करते हो तो उस पर भी, वो भी in the course of business बोला जाएगा और उस पर भी जीएसटी आएगा। ओके, आई होप ये क्लॉज समझा होगा, और क्लॉज ये समझा डी तो प्लीज डी टाइप कीजिएगा। उसके बाद में ई, ओके क्लब और association services, important, very important for our future discussion, very important for our future discussion. Provision, अभी अभी सिर्फ डेफिनेशन लेना, फ्यूचर में हम इसके ऊपर बहुत डिस्कशन करने वाले हैं। Provision by club, association, society और any such body for a subscription or any other consideration for of the facilities or benefits to its member. भाई अब यहां से डेफिनेशन टर्न लेती है। पहले चार क्लॉजेस जो है सुनना, ओके फर्स्ट फोर क्लॉजेस जो है वो फोर क्लॉजेस बिजनेस से कहीं ना कहीं कनेक्टेड है। फर्स्ट डाइवर्सिफाइड एक्टिविटी जो मेन एक्टिविटी है, trade, profession, vocation, manufacture, adventure, wager with profit motive और नॉट, डाइवर्सिफाइड एक्टिविटी जो है।
वो उसके बाद उससे इंसिडेंटल कनेक्टेड एंसिलरी एक्टिविटी है, उसके बाद ओके उन उस नेचर की एक्टिविटी जो फ्रीक्वेंसी में करो या ना करो, और बिफोर और क्लोजर ऑफ द बिजनेस की एक्टिविटी है, वो तो चलो ठीक है, वो तो जब भी ओके कमर्शियल लॉ बना ये चार एक्टिविटी को ऑलवेज रखा गया बिजनेस की डेफिनेशन में। लेकिन अब इसके आगे जो मैं पढ़ाने वाला हूं, जो क्लॉजेस आने वाले हैं, यहां से जीएसटी की डेफिनेशन अब अपना कुछ इंपॉर्टेंस रखती है। क्यों? क्योंकि जीएसटी की जो बिजनेस की डेफिनेशन है, ऐसी कुछ एक्टिविटी बिजनेस के स्कोप में डालने जा रहे हैं जो लेमैन, जो डे टू डे लाइफ में हम उसको बिजनेस नहीं कहते हैं, बिजनेस नहीं कहते हैं, पर जीएसटी लॉ उन एक्टिविटी को ऐड कर रहा है, इंक्लूड कर रहा है और बिजनेस का उसे यहां पे स्ट्रक्चर दे रहा है, कलर दे रहा है। ओके, तो अपने कॉन्टेक्स्टुअलाइज में ओके उसको यहां पे बिजनेस के स्कोप में ले रहा है ना। एग्जाम्पल के तौर पे, ओके एग्जाम्पल के तौर पे जैसे आप कोई हाउसिंग सोसाइटी में रहते हो, तो हाउसिंग सोसाइटी में अगर आप रहते हो बेटा, तो सोसाइटी वाले मंथली मेंटेनेंस चार्जेस आपको लगा रहे हैं, मंथली मेंटेनेंस चार्जेस लगा रहे हैं for okay common facilities, benefit of common facilities and etcetera. आपके डे टू डे लाइफ में कभी ये दिमाग में नहीं आएगा कि सोसाइटी बिजनेस कर रही है आपके साथ। अरे भाई वो तो सोसाइटी है, चार्जेस तो लेगी, ओके ये लगेगा। और वो कोई मार्केट में नहीं जा रहे, ओके यहाँ पे सोसाइटी की फैसिलिटीज ले लो भाई, ले लो, ले लो भाई, ले लो, ट्रेड जैसा नहीं कर रहे। लेकिन इवन दो आपके थॉट प्रोसेस में डे टू डे लाइफ में लेमैन के लैंग्वेज में कहे तो ये बिजनेस नहीं कहा जाता है, क्योंकि वो अपने मेंबर को सर्विसेज दे रही है, क्लब अपने मेंबर को सर्विसेज दे रहा है, ओके यहाँ पे कोई एसोसिएशन अपने मेंबर को सर्विसेज दे रहा है, इवन दो वो नॉर्मल लैंग्वेज में बिजनेस नहीं बोला जाएगा, पर जीएसटी के लिए वो बिजनेस बोला जाएगा। इसके इंपैक्ट क्या हुए? इसके इंपैक्ट ये हुए कि जो भी club swimming pool, table tennis, cricket, restaurant facility, banquet hall वगैरह अपने ही मेंबर को एक्टिविटी फॉर सब सब्सक्रिप्शन या कंसिडरेशन पे देता है अपने मेंबर को, ये बहुत जरूरी है। फ्री देता है तो जीएसटी नहीं आएगा, कम ऑन, फ्री देता है तो जीएसटी नहीं आएगा, क्लियर है? ओके, उसको हाईलाइट करना। ओके, फॉर सब्सक्रिप्शन या एनी अदर कंसिडरेशन देता है तो जीएसटी आ जाएगा। तो ऐसे सिचुएशन में अगर ये क्लब अपने ही मेंबर को ये सारी इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटीज कुछ सब्सक्रिप्शन पे दे रहा है, कुछ कंसिडरेशन पे दे रहा है, ओके, तो वो बिजनेस माना जाएगा। इनडायरेक्टली मैसेज दे रहे हैं कि जो club, association, society monthly charges, subscription charges, other charges अपने मेंबर को चार्ज कर रही है, वो जीएसटी के स्कोप में आएगा। और यहाँ पे कमर्शियल सोसाइटी को जीएसटी देना पड़ता है, हाउसिंग सोसाइटी को एग्जम्पशन है 7,500 तक, उसके बाद में जीएसटी देना पड़ता है। एग्जम्पशन हम एग्जम्पशन चैप्टर में पढ़ेंगे। ओके, आई होप आपको ये समझ में आया होगा। ओके, क्लब और एसोसिएशन ऑफ सर्विसेज ये समझ में आया होगा तो ई टाइप करो। ओके, ये स्पेशल इंक्लूड किया गया है जीएसटी पर्पस के लिए in the course of business.
उसके बाद में admission for a fee. <clears throat> Admission मतलब ticket charges, entry ticket charges for a consideration of a person in any premises. जैसे अम्यूजमेंट पार्क, दिवाली मेला, सिनेमा थिएटर, इसमें जो आपके टिकट चार्जेस है वो भी बिजनेस माने जाएंगे। अब सर इसमें क्या प्रॉब्लम था, वो तो बिजनेस है। नहीं बेटा, यहाँ पे कभी-कभी कुछ इवेंट्स एक दो बार ही होते हैं, तो कुछ लोगों ने ये सवाल उठाए थे कि यार ये इवेंट जो है अम्यूजमेंट पार्क, दिवाली मेला, सर्कस, ओके ये एक दो बार ही इवेंट हो रहे हैं, ओके इसके टिकट बिजनेस कैसे हुए, हम रेगुलर थोड़ी बोलते हैं, ट्रेड मतलब रेगुलर होना चाहिए, ओके रेगुलर थोड़ी बोलते हैं, तो ये बिजनेस में नहीं आएगा। तो गवर्नमेंट ने कहा नहीं, तुम्हारी बात बाजू में रखो, ओके अगर कभी-कभी कुछ इवेंट्स होते हैं तो उसकी टिकट चार्जेस भी बिजनेस के डेफिनेशन में आएंगे, बाकी इसमें पढ़ाने जैसा कुछ नहीं है। ओके वो टिकट चार्जेस भी बिजनेस के डेफिनेशन में आएंगे। उसके बाद में service by office holder, service supplied by a person as an as the office holder and office which have been accepted by him in the course or furtherance of trade, profession or vocation. Example, advocate get appointed as a member of arbitral tribunal या CA as a CA in practice appointed as CFO of independent director. कभी-कभी क्या होता है, ओके, आपके स्पेशलाइज्ड नॉलेज की वजह से आपको एज अ ऑफिस होल्डर अपॉइंट होते हैं। जैसे कोई कंपनी का सीएफओ अपॉइंट कर दिया जिसका आपको सिटिंग फीस मिलता है, डायरेक्टर अपॉइंट किया जिसका सिटिंग फीस मिलता है, ओके, तो अगर आपको आपके प्रोफेशन की वजह से कोई ऑफिस दिया गया जिसका अमाउंट आपको मिल रहा है, तो वो उससे जो पैसा आएगा वो भी in the course of business माना जाएगा। मतलब किसी भी तरह से आपको छोड़ा नहीं है, ओके, किसी भी तरह से आपको छोड़ा नहीं है। डन। <clears throat> उसके बाद में activities of race club, race club की सारी एक्टिविटी या होने वाली सारी activity in the course of business बोली जाएगी। Activities of race club including by way of totalisator और licence book maker, activities of licence book maker in such club. Totalisator मतलब एक device showing the number and amount of bet stake on race to facilitate the division of total amount those backing the winner. ज्यादा डेप्थ में नहीं जाना है, एक सिंपल वर्ड। ओके, मैं आपको ये कहूंगा कि रेस क्लब की सारी एक्टिविटी बिजनेस बोली जाएगी। बेट लगाना बिजनेस, पैसा कमाना बिजनेस, टोटलिसेटर में आपके बेटिंग का ओके कंप्यूटिंग मशीन से वो हिसाब रखना बिजनेस, सारी एक्टिविटी जो रेस क्लब पे होगी वो क्यों ना एक ही इवेंट हो साल का, वो बिजनेस बोला जाएगा, वो बिजनेस बोला जाएगा। ठीक है, उसके बाद में नेक्स्ट यहाँ पे गवर्नमेंट एक्टिविटी, हाँ ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ओके, वो क्या कहते हैं, एनी एक्टिविटी और transaction undertaken by central government, state government या local authority in which they are engage as a public authority. Government की सारी एक्टिविटीज क्यों ना एज अ पब्लिक अथॉरिटी हो, पब्लिक सर्विसेज हो, सुनना, गवर्नमेंट की सारी एक्टिविटीज क्यों ना एज अ पब्लिक अथॉरिटी हो, पब्लिक सर्विसेज हो, वो भी बिजनेस बोला जाएगा। आई रिपीट, वो भी बिजनेस बोला जाएगा। तो इस तरह से उन्होंने अराउंड, बताओ टोटल कितनी एक्टिविटीज हो गई, बताओ यहाँ पे बिजनेस में कितनी एक्टिविटीज हो गई।
हम्म, यस, टोटल मेरे ख्याल से 9 एक्टिविटीज हुई। ओके, और ये 9 एक्टिविटीज, ओके, यहाँ बिजनेस मानी जाएगी, ये 9 एक्टिविटीज बिजनेस मानी जाएगी। ओके, तो उन्होंने बहुत ज़्यादा स्कोप रखा, गवर्नमेंट की पब्लिक सर्विसेज भी बिजनेस बोल दिया। ओके, यानी सर क्या हम ये सोचे कि गवर्नमेंट की पब्लिक सर्विस एक्टिविटी बिजनेस में आएगा? यस। तो क्या सर इस पे जीएसटी आएगा? जीएसटी आएगा नहीं आएगा हम बाद में बात करेंगे। हम बात कर रहे हैं बिजनेस है क्या? हाँ है। हाँ, उसको अगर एग्जम्पशन भी हो सकता है, उसको शेड्यूल 3 भी लग सकता है, जो भी आगे देखेंगे। ओके, तो engage as a public authorities मतलब पब्लिक सर्विसेज, वो as a public authority public services दे रही होगी तो वो भी in the course of business माना जाएगा। पर, पर हम बाद में देखेंगे कि उसको एग्जम्पशन है, शेड्यूल 3 में भी कवर किया हुआ है। ओके, वो हम डिस्कशन बाद में, सॉरी शेड्यूल 3 में नहीं, सेक्शन 7(3 में भी कवर किया है, सॉरी 7(2 में भी कवर किया है, एग्जम्पशन में भी कवर किया है, तो वो सिचुएशन में हम बाद में देखेंगे। चलिए, तो ये था हमारी बिजनेस की डेफिनेशन। दोस्तों आपके लिए एक होमवर्क है, होमवर्क दे रहा हूँ, प्लीज करना। ओके, एक चार्ट बनाना, हाँ एक आधा चार्ट मैं आपको देता हूँ बनाने के लिए। ओके, चार्ट क्या बनाना है आपको? चार्ट ये बनाना है कि यहाँ, यहाँ पे, ठीक है, अ, सेक्शन टू सेवन, सॉरी, टू सेवनटीन बिजनेस, सेक्शन 217 बिजनेस, इसको ऐसे दो पार्ट में डिवाइड करना, इसको ऐसे दो पार्ट में डिवाइड करना। पहला, ओके, ये रफ में बना लो, फिर आपको बनाना है। पहला जनरल एक्टिविटी, रफ में बना लो जनरल एक्टिविटीज, और दूसरा स्पेशल एक्टिविटीज। एक बार बना लेना, तो लिख के देख लोगे तो दिमाग में रह जाएगा। स्पेशल एक्टिविटीज, ओके, अब जनरल एक्टिविटी में आपको ए, बी, सी और डी, ये जनरल बिजनेस एक्टिविटीज है। ओके, डी चार क्लॉजेस इधर लगना है, और स्पेशल जो बिजनेस नहीं कही जाती है पर जीएसटी में बिजनेस माना जाएगा, वो जाएगा ई, एफ, जी, एच और आई। ये पाँच एक्टिविटी हो सकता है कि लोग इसको बिजनेस ना समझे पर जीएसटी उसको बिजनेस बोलेगा। डन। तो ये होमवर्क आपको करना है। ओके, दिस इज होमवर्क। कल ओके मैं वर्चुअली चेक करूंगा, ठीक है। ओके, चलिए, तो ये जो है <clears throat> हमने बिजनेस की डेफिनेशन देखा। अब नेक्स्ट आते हैं supply to be in the को in the course of business supply and not the recipient.
आ, चलो एक एग्जाम्पल नीचे का देख लेते हैं और बाद में ऊपर वाला पॉइंट समझाता हूँ। जैसा मैंने आपको कहा था पर्सनल सप्लाईज जो in the course of business नहीं है, फर्दरेंस ऑफ बिजनेस नहीं है, कभी वो पर्सनल, वो पर्सनल सप्लाई पे जीएसटी नहीं आएगा। अब थोड़ा एग्जाम्पल ऐसा लेता हूँ कि ये मेरी पर्सनल कार है, ओके, मेरी पर्सनल कार है, बिजनेस नहीं, पहले मैं कह रहा हूँ ध्यान से सुनो, ये मेरी पर्सनल कार है, कोई मैंने इसको बिजनेस असेट वगैरह नहीं बताया, और ये पर्सनल कार मैं सेल कर रहा हूँ, मेरे एंगल से देखना, मेरे एंगल से देखना, पर्सनल कार मैं सेल कर रहा हूँ टू सेकेंड हैंड डीलर। क्या ये जो सेल है, और मुझे इस कार के फोर्टी लैक्स रुपीज मिल रहे हैं, फोर्टी लैक्स रुपीज मिल रहे हैं, बीस लाख के ऊपर मिल रहे हैं। ओके, पहले का इवन दो बीस ओके, बिजनेस होगा पर ट्वेंटी लैक्स तक थ्रेशोल्ड आपको है, समझ लो मुझे इसके चालीस लाख रुपए मिल रहे हैं और मेरी पर्सनल कार मैं बेच रहा हूँ, क्या ये बिजनेस माना जाएगा? नाउ सीबीआईसी का क्लैरिफिकेशन है कि भाई ये सेल तो है पर every sale is not a business. आपने अगर कोई गुड्स पर्सनल कैपेसिटी में बेचा है, ओके, ये मेरी पर्सनल कार थी और ये मैंने पर्सनल कैपेसिटी में बेचा, it's not not my trade, profession, vocation, okay, I am just selling in my personal capacity, तो ये बिजनेस नहीं माना जाएगा और इस पे जीएसटी नहीं आएगा from supplier of car angles. Okay, business नहीं माना जाएगा। जो खरीद रहा होगा उसका बिजनेस हो सकता है, पर हमें बिजनेस की डेफिनेशन रिसिपिएंट के एंगल से नहीं देखना है, हमें बिजनेस की डेफिनेशन सप्लायर के एंगल से देखना है। और सप्लायर अगर कोई अपने पर्सनल गुड्स बेच रहा होगा तो वो बिजनेस नहीं माना जाएगा और उसके ऊपर जीएसटी नहीं आएगा। आप अपना सेकेंड हैंड मोबाइल बेच रहे हो शॉप में जाके, आपके एंगल से वो बिजनेस नहीं है। हाँ, शॉप वाला नया मोबाइल दे रहा है आपको एक्सचेंज में, उसके एंगल से बिजनेस है, ओके, पर आपके एंगल से बिजनेस नहीं। ओके, कोई पुरानी ज्वेलरी, ओके, कोई लेडी जो पुरानी ज्वेलरी है ज्वेलर्स के जा, पास जाके बेच रही है, वो बिजनेस नहीं है। इन शॉर्ट, अगर आपके पर्सनल कैपेसिटी में आप गुड्स बेच रहे हो तो सप्लायर के एंगल से देखा जाएगा। वही मैंने ऊपर कहा, ये बिजनेस की डेफिनेशन जो देखी जाएगी फ्रॉम सप्लायर एंगल देखी जाएगी and not from recipient angle. तो सप्लायर के एंगल से देखा जाए तो बिजनेस नहीं है, वो पर्सनल कैपेसिटी लेने वाला बिजनेस कर रहा होगा, उससे मुझे क्या लेना देना, जीएसटी सप्लायर को देना है, तो सप्लायर का in the course of business होना चाहिए। तो ऐसे केस में देखो सवाल, an individual buys a car for personal use and after a year sell it to a car dealer. Will the transaction be supply in terms of CGST SGST Act? Give the reason for the answer. Answer is no.
because supply is not made by individual in the course or furtherance of business. Further, no input tax credit was admissible on such car at the time of its acquisition as it was meant for non-business use. ना उसको क्रेडिट मिला, ना उसने बिजनेस असेट बताई, ओके, और ना वो in the course of business supply कर रहा है। लेकिन अगर कोई कार मैं बिजनेस की बताऊं जिसका डेप्रिसिएशन क्लेम कर रहा हूं, और वो कार जो मैंने बिजनेस की बताया जिसका मैं डेप्रिसिएशन क्लेम कर रहा हूं वो बेचता हूं, तो वो in the course of business है, और वो in the course of business है, वो इंसिडेंटल टू माय बिजनेस है, कनेक्टेड टू माय बिजनेस है, उसके ऊपर जीएसटी देना पड़ता है। इसलिए जब आप ऑडिट करोगे और ऑडिट में आपको ये दिखा कि बिजनेस की कार बेची, बहुत से केसेस में मैंने देखा है कि वो जीएसटी नहीं देते, वो कहते अरे ये कार बेची इस पे थोड़ी जीएसटी आता, आता है क्योंकि वो बिजनेस की कार थी, वो in the course of business था, ओके, पर ग-, अपनी पर्सनल कार बेची तो नहीं आएगा। चलो एक एक्सट्रीम एग्जांपल लेता हूं, ओके, आपने घर की पेपर रद्दी बेची, घर की पेपर रद्दी बेची जीएसटी नहीं आएगा, पर बिजनेस के न्यूज़पेपर की रद्दी बेची जिसके खर्चे बिजनेस में बताए, वो incidental to connected to business है, उसके ऊपर जीएसटी आएगा। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि वो आपने जो सप्लाई किया पर्सनल कैपेसिटी में किया या अदर कैपेसिटी में किया, ओके, उसको बिजनेस बोला जाएगा या नहीं बोला जाएगा, ये जानना बहुत इंपॉर्टेंट है। आई होप आपको ये पॉइंट समझा होगा। समझा होगा तो पर्सनल कैपेसिटी का पी टाइप करो, समझा होगा तो पर्सनल कैपेसिटी का पी टाइप करो, यस और नो। चलिए अब बेटा थोड़ा मैं <clears throat> यहाँ पे बेयर एक्ट पे आऊँ, ध्यान से देखो, थोड़ा मैं बेयर एक्ट पे आऊँ तो हमने सेक्शन सेवन वन ए अभी कंप्लीट किया, ये चार लाइन अभी कंप्लीट की जिसको चार घंटे से ज़्यादा लग गया। ये क्या कहता है एक बार पढ़ लेते हैं बेयर एक्ट। देखो अब एक्ट के वर्डिंग्स पढ़ लेते हैं, सिंप्लीफाइड वे में तो हमने समझ लिया। All form of supply of goods और सर्विसेज और बोथ सच एज सेल, ओके हमने ले लिया, ऑल फॉर्म का मतलब ले लिया, गुड्स और सर्विस का मतलब समझ लिया, यह बेयर एक्ट है। Such as sale, transfer, barter, exchange, licence, rental, lease, disposal, made और एग्रीड टू बी मेड, ये भी मीनिंग समझ लिया। फॉर कंसिडरेशन, ये भी मीनिंग समझ लिया। बाय अ पर्सन, पर्सन की डेफिनेशन देख ली। इन द कोर्स और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस, बिजनेस की भी डेफिनेशन हमने देख ली। क्लॉज ए ए इस तरह से हमने कंप्लीट किया, तो सेवन वन ए ए हो गया, सेवन वन ए हो गया। अब वो सप्लाई इंक्लूड्स में क्या कहते हैं, सप्लाई इंक्लूड्स में कहते हैं सेवन वन ए ए भी आएगा, ओके ए ए भी आएगा। अब ए ए क्या है, ए ए बेटा यहाँ पे एक बार रीड कर लेते हैं, पूरा इसको समझेंगे, वापस बेयर एक्ट पढ़ेंगे। ओके ये क्या कहते हैं देखो, एक्टिविटी और ट्रांजेक्शन, हाँ अब मेरे साथ पढ़ो आप बेयर एक्ट, हाँ स्क्रीन पे पढ़ो। एक्टिविटीज और transaction by a person other than individual to its member और कॉन्स्टिट्यूएंट्स और वाइस वर्सा और कैश, डेफर्ड पेमेंट और अदर वैल्यूएबल कंसिडरेशन।
सिर्फ रीड करो, समझेगा कुछ नहीं, पर रीड करना भी एक तरह से मेमोरी के कनेक्शन लगाना होता है, इसलिए मेरे साथ रीड करना। एक्सप्लेनेशन, नीचे एक्सप्लेनेशन भी दिया है। For the purpose of this clause it is hereby clarified that notwithstanding to anything contained in any other law for time being in force or any judgment, decree or order of any court, tribunal or authority, the person and its member or constituents shall be deemed to be a separate person and supply of activity or transactions inter se shall be deemed to take place from one person to another person. चलिए, बेसिक मेमोरी के कनेक्शंस आपने स्टार्ट कर दिए, अभी लगे नहीं, पर यस ये न्यूरोस काम कर रहे हैं। <laughs> वो ज्यादा टेक्निकल हो गया। <laughs> तो ये न्यूरोस काम कर रहे हैं। चलो वर्डिंग्स तो आए कुछ पिक्चर में, कुछ तो आया क्लॉज ए, इसको फिर से एक बार पढ़ते हैं सिंप्लीफाइड वे में, सिंप्लीफाइड वे में, और फिर धीरे धीरे समझाता हूँ। डन, ये तो बेयर एक्ट था। अब देखो हम देखने वाले सेवन वन और सेवन वन में ए ए, ये ए ए सेवन वन ए ए कहाँ लेना हमारे चार्ट पे मैं बताऊंगा, पहले इसको समझ लेते हैं। ध्यान से पढ़ो एक एक लाइन। एक्टिविटी और ट्रांजैक्शन विथ मेंबर और कॉन्स्टिट्यूएंट्स, टाइटल मैंने ऐसा दिया है। Encompasses the activities or transaction by a person, by a person other than individual. Underline the word other than individual, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। With its member or constituents or vice versa, involving cash, deferred payment or other valuable consideration. It clarifies that such person and their member or constituents are considered as a separate entities. और इनको सेपरेट एंटिटी भी माना जाएगा। चलो बताता हूं। अभी हमने देखा था यहां पे बिजनेस की डेफिनेशन में, बिजनेस की डेफिनेशन में क्लब, एओपी और सोसाइटी। ओके, अब अब इधर पूरा इधर ध्यान देना, इधर ध्यान देना, don't stuck with any doubt. दिमाग में कुछ भी होगा तो बाजू में करो, मेरी कही हुई बात अब सीधे आपके दिमाग में घुसनी चाहिए जो ये कॉन्सेप्ट है। एओपी या सोसाइटी, ओके, जो इंडिविजुअल नहीं है, ओके, ये यहां पे जो इंडिविजुअल नहीं है, और ये जो क्लब, एओपी, सोसाइटी अपने मेंबर्स को, अपने मेंबर्स को या कॉन्स्टिट्यूएंट्स को, ओके, ये उनके मेंबर्स और जिसका नाम है कॉन्स्टिट्यूएंट्स और कॉन्स्टिट्यूएंट्स, अपने मेंबर या कॉन्स्टिट्यूएंट्स को अगर सप्लाई करती है गुड्स का या सर्विस का, यानी कोई भी एक्टिविटी करती है, एक्टिविटी या ट्रांजैक्शन करती है एक्टिविटी और ट्रांजैक्शन करती है, ओके, तो ये जो है सप्लाई माना जाएगा। सर इसमें नई क्या बात है, बताता हूँ, स्टेप बाय स्टेप चलते हैं। स्टेप नंबर वन, हुआ क्या? हुआ ये कि क्लब, एओपी, सोसाइटी जब अपने मेंबर या कॉन्स्टिट्यूएंट्स को यहाँ पे एक्टिविटी और ट्रांजैक्शन कर रही है, गवर्नमेंट ने इसको बिजनेस तो कह दिया, ओके, इसको okay it is treated as business, treated as business as per definition, as per definition. लेकिन सवाल ये कर, होता है कि whether, whether okay whether these transactions, whether these transactions treated as supply, whether this transaction treated as supply, okay, सवाल ये खड़ा हो गया। अब देखो इस पे रिट पिटीशन फाइल हुआ, <clears throat> बहुत सारे एओपी सोसाइटी ने रिट पिटीशन फाइल किया कि ठीक है होगा हमारा बिजनेस, आपने डेफिनेशन में ले लिया, पर हमारी एक्टिविटी और ट्रांजैक्शन सप्लाई ही नहीं है, सप्लाई ही नहीं है। भाई साहब सप्लाई नहीं है मतलब क्या? मतलब ये है, सुनना, मतलब ये है कि बहुत सारे सुप्रीम कोर्ट के डिसीजंस थे पुराने, और पुराने सुप्रीम कोर्ट के डिसीजन ने यह कहा कि क्लब और मेंबर ये म्यूचुअली इंक्लूसिव माने जाएंगे, एक्सक्लूसिव नहीं माने जाएंगे। मतलब क्या? मतलब दोनों एक ही माने जाएंगे, दोनों अलग-अलग नहीं माने जाएंगे। क्लब हो गए, एओपी हो गया, सोसाइटी हो गया, ट्रस्ट हो गया, ये म्यूचुअली इंक्लूसिव माने जाएंगे, एक्सक्लूसिव नहीं माने जाएंगे। तो फिर इसका रिट पिटीशन ये बात पे फाइल हुआ कि माय लॉर्ड जब सुप्रीम कोर्ट ये कह चुका है कि दोनों, दोनों जो है म्यूचुअली इंक्लूसिव माने जाएंगे और एक्सक्लूसिव नहीं माने जाएंगे, तो दोनों के बीच में हुई एक्टिविटी, सुनना ध्यान से, दोनों के बीच में हुई एक्टिविटी ये सप्लाई कैसी हुई? क्योंकि सप्लाई होने के लिए अगर हम सेवन वन ए पढ़ते हैं तो माय लॉर्ड ओके वो supplied by one person to another person होनी चाहिए। यानी जो आप sale, transfer, barter, exchange, lease, rental, disposal कर रहे हो, by one person to another person होना चाहिए। माय लॉर्ड जब ये म्यूचुअली इंक्लूसिव है, अगर ये दोनों एक ही है तो यहां दो पर्सन है ही नहीं, और अगर यहां दो पर्सन नहीं है, सुनना ध्यान से, अगर यहां दो पर्सन नहीं है तो ओके इनमें हुई एक्टिविटी सप्लाई के स्कोप में आएगी नहीं, होगी बिजनेस भाई, तुमने डिफाइन कर दिया, हो गया बिजनेस में, पर सप्लाई में कहां आएगा? सप्लाई में आने के लिए बिजनेस के साथ साथ one person to another person भी होना चाहिए, जो सैलरी के फॉर्म में नहीं आना चाहिए। सैलरी होगी तो वो जीएसटी नहीं आता, शेड्यूल थ्री में हम देख लेंगे। वन पर्सन टू अनदर होना चाहिए और सेपरेट कंसिडरेशन होना चाहिए। तो ये म्यूचुअली इंक्लूसिव है। Okay, there are no two different person. If there are no two different person, question of levy of GST does not arise, arise my lord, that's all my lord. Okay, इस पे जीएसटी नहीं आएगा।
भाई साहब बात तो सही है, होगी बिजनेस एक्टिविटी पर दो पर्सन तो होने चाहिए। इसलिए गवर्नमेंट ने क्लॉज ए ए इंट्रोड्यूस किया दो साल पहले, और गवर्नमेंट ने कहा कि हम डिक्लेयर कर देते, क्योंकि गवर्नमेंट को डर लग गया कि अगर सुप्रीम कोर्ट के डिसीजन अगेंस्ट में चले गए वापस तो फिर तो ओके ये बच जाएंगे सारे इंडिया के क्लब, एसोसिएशन, सोसाइटी वगैरह जो यहाँ पे बहुत सारा पैसा कमाते हैं मेंटेनेंस चार्जेस, ओके सब्सक्रिप्शन वगैरह से। तो ऐसे सिचुएशन में गवर्नमेंट ने स्पेशल ए ए डाला। गवर्नमेंट ने कहा बिजनेस तो पहले ही बोला था हमने, चलो उसको सप्लाई भी बोल देते हैं। ओके, वो कहते हैं कि अगर कोई भी एक्टिव और transaction person other than individual, मतलब इंडिविजुअल छोड़ के कोई भी हो भाई, फिर अब अदर देन इंडिविजुअल बोला बॉस तो स्कोप तो बहुत बढ़ गया। अदर देन इंडिविजुअल बोला इसका मतलब वो फिर ट्रस्ट हो, क्लब हो, एओपी हो, एओपी हो, बीओआई हो, सोसाइटी हो, कंपनी हो, वो अप, यहाँ पे जॉइंट वेंचर हो एओपी में, अगर वो अपने ही मेंबर्स के साथ या अपने ही कॉन्स्टिट्यूएंट्स के साथ कोई एक्टिविटी और ट्रांजेक्शन करता है और फॉर कंसिडरेशन करता है, हाँ ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये एक्टिविटी और ट्रांजेक्शन फ्री नहीं होना चाहिए, फॉर कंसिडरेशन होना चाहिए, और कंसिडरेशन पे करता है तो वो सप्लाई भी माना जाएगा। और वाइस वर्सा, वाइस वर्सा मतलब ये मेंबर को देता है या मेंबर इनको देता है तो वो सप्लाई माना जाएगा। ये स्पेशली रिट पिटिशन डाला था बिल्डर की, बिल्डर की जेवी जो बनती थी उसके लिए। मैं आपको बताता हूँ इसका बैकग्राउंड हिस्ट्री ये था, ध्यान से सुनना। बहुत सारे बिल्डर जेवी बनाते हैं और जेवी जब बनाते हैं तो एक सेपरेट एंटिटी बनती है जेवी, ओके लैंड ओनर के साथ जेवी या इसके साथ जेवी, और बिल्डर जो है ना अपनी मशीनरी जेवी में लाता है, सर्विस देता है अपने तरफ से जेवी को, जेवी को चार्ज करता है, या जेवी बिल्डर को सर्विस देती है, चार्ज करती है, एक में को वो कंटिन्यूस चार्ज करते रहते हैं, ओके, क्योंकि जेवी सेपरेट एंटिटी हो जाती है। तो ऐसे सिचुएशन में जहां तक देखा जाए, क्या ये मेंबर को या मेंबर इनको जो सप्लाई कर रहा है, चार्जेस लगा रहा है, कंसिडरेशन लगा रहा है, क्या वो सप्लाई के स्कोप में आएंगे? यस। तो दो बातें क्लैरिफाई हुई, पहले कि activity by this person to its member और वाइस वर्सा और डेफर्ड पेमेंट, ये सप्लाई में तो आएगा। और ये भी क्लैरिफाई किया गया अगर एक लाइन में समझे कि दोनों सेपरेट एंटिटी मानी जाएगी जीएसटी पर्पस के लिए। सुप्रीम कोर्ट ने कुछ भी बोला गया हो, notwithstanding to the decisions of any court and etcetera, उन्होंने कुछ भी बोला हो, ये दोनों पर्सन सेपरेट एंटिटी माने जाएंगे और ये सप्लाई माना जाएगा। ओके, तो एनी पर्सन यहां आपको लिखना हो तो लिख देना। ओके, यहाँ पे club, okay club, AOP, BOI, other than individual या ट्रस्ट एक्सेट्रा, कोई भी पर्सन हो अदर देन इंडिविजुअल, एक्टिविटी और ट्रांजैक्शन करता है अपने मेंबर के साथ या वाइस वर्सा, दोनों सेपरेट पर्सन माने जाएंगे। ओके, दोनों सेपरेट पर्सन माने जाएंगे, ये भी सेपरेट पर्सन माना जाएगा, ये क्लैरिफाई कर दिया गया, वो म्यूचुअली इंक्लूसिव नहीं एक्सक्लूसिव माने जाएंगे। और ये ट्रांजैक्शन कैश डेफर्ड पेमेंट, तो ये सप्लाई कहा जाएगा, इसके ऊपर जीएसटी आएगा।
ओके, ये सप्लाई बोला जाएगा। डन। चलिए यहाँ पे ये डिस्कशन हमने किया, डिस्कशन को और आगे बढ़ाते हैं। ये समझ में आया क्या? अगर ये ए, एक क्लॉज समझ में आया होगा, ये समझ में आया कि नहीं आया बताओ, बाकी आपके डाउट्स हम बाद में लेंगे। ए ए अगर समझ में आया होगा तो ए ए टाइप करो। <clears throat> जैसे एग्जाम्पल अगर हम ले तो रेसिडेंट वेलफेयर एसोसिएशन मतलब housing society of Sanskriti society supplies air conditioner to its member at a concessional price, अपने मेंबर को दिया, ओके, सेल किया, जीएसटी आएगा। Resident welfare association collect maintenance charges from maintenance charges from its member of service provider, उस पर भी जीएसटी आएगा, लेकिन मेंटेनेंस चार्जेस पे कुछ एग्जम्पशन है। ओके, यहाँ लिख देना लगे तो सब्जेक्ट जीएसटी आएगा but subject to some exemption, subject to some exemption. Okay, अगर मेंटेनेंस चार्जेस है तो 7,500 तक एग्जम्पशन है, हम एग्जम्पशन चैप्टर में देखेंगे। अब आ जाओ आप cash call in joint venture. हाँ, जेवी के ट्रांजेक्शन में यहाँ ले रहा हूँ और specially cash call in joint venture, यहाँ हम इस बात को डिस्कस करेंगे। देखिए, nature of joint venture, JV is a temporary unincorporated association form for a specific project. Underline, JV क्या होती है? एओपी होता है, और एओपी जो है स्पेसिफिक प्रोजेक्ट के लिए होता है within defined time frame. Determining taxable nature, whether cash call is considered a financial transaction or taxable service depend on the terms in the joint venture agreement. Cash call purpose. Cash call involve operating member raising fund from other members on their participating interest. These funds are used to cover project expenses outlined in the approved mark program and budget. जैसे <clears throat> सिंपल वे में अगर मैं समझाऊं तो हम जेवी फॉर्म कर रहे हैं जिसमें तीन मेंबर है और कैश कॉल मांगा गया कि भाई चलो सभी लोग यहाँ पे दो दो लाख रुपए जमा करो क्योंकि अब जेवी स्टार्ट हो गई है। दो दो लाख रुपए, इसने दो लाख दिए, उसने दो लाख दिए, इसने दो लाख दिए। अब ये जो दो लाख रुपए जेवी को मिले, two plus two plus two, six lakhs मिले, क्या ये कैश कॉल सप्लाई के स्कोप में आएगा? जो पैसा मिला सप्लाई के स्कोप में आएगा, क्या ये टैक्सेबल होगा या ये ओके फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन है? फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन मतलब ये क्या ये मनी के ट्रांजेक्शन है? ओके, क्या ये मनी के ट्रांजेक्शन है? तो यहाँ पे इसको हम एग्जाम्पल से समझते हैं। अगर ये मनी के ट्रांजेक्शन है तो जीएसटी नहीं आएगा, पर अगर ये फॉर सप्लाई ऑफ गुड्स और सर्विस है तो फिर जीएसटी आ जाएगा। इसको नीचे वाले एग्जाम, कैश कॉल मतलब money contribution, fund contribution. Okay, आपका फंड कंट्रीब्यूशन, कैश कॉल का मतलब होता है आपका फंड फंड कंट्रीब्यूशन।
तो देखिए नीचे वो कहते हैं let's understand the taxability of cash call with the help of following example. There are 4 members in JV including operating member, each one contribute 100 as a part of their share. सबने फंड ओके कंट्रीब्यूट किया, मनी में पैसा दिया सौ सौ रुपया। The total amount of rupees 400 collected. Operating member purchases machinery for 400 for JV to be used in oil production. सबने 400 रुपीस कलेक्ट किया जिससे एक्सपेंसेस हुआ मशीनरी पे। Cash call not within the subject of GST since operating member is not carrying out any activity for another for consideration. Here money paid for purchase of machinery is merely a nature of capital contribution and is therefore transaction in money. Okay, जिन्होंने भी मुझे सौ सौ रुपए दिए उनको मैं कुछ यहाँ पे कंसिडरेशन में मशीनरीज नहीं दे रहा हूँ, तू मशीन ले ले, सॉरी ओके तू मशीन ले ले, तू मशीन ले ले, तू मशीन ले ले, ऐसा नहीं दे रहा हूँ। ये जस्ट कैपिटल कंट्रीब्यूशन है जिसके लिए जेवी के लिए मशीनरी खरीदी। ओके, तो ऐसे केस में ये जो है ट्रांजेक्शन इन मनी है, उन्होंने पैसा दिया, इन्वेस्ट किया, ट्रांजेक्शन इन मनी है। तो इस तरह का कैपिटल कंट्रीब्यूशन अगर जेवी को मिलता है तो वो केस में जीएसटी नहीं आएगा। It's just raising of fund, raising of money. Okay, पैसा आया लेकिन उसके अगेंस्ट में कोई हमने कंसिडरेशन नहीं दिया है, ओके, वो ट्रांजेक्शन इन मनी है, उसके ऊपर जीएसटी नहीं आएगा जो कैपिटल कंट्रीब्यूशन होगा। Okay, now example number 2। There are 4 members in JV including operating member, each one contribute 100 as a part of their share और total amount rupees 400 collected. <clears throat> Operating member thereafter uses its own machinery. हाँ, operating member thereafter uses its, its own machinery and perform exploration and production activity on the behalf of JV. दो एग्जाम्पल में डिफरेंस क्या है? पहले एग्जाम्पल में 400 से 400 पैसा आया और 400 पैसे से मशीनरी खरीदी गई जो जेवी की मशीनरी है, तो वो 400 रुपए ये कैपिटल कंट्रीब्यूशन हुआ। दूसरे एग्जाम्पल में सारे, सारे लोगों से 400 रुपए लिए गए और ऑपरेटिंग मेंबर ने वो 400 रुपए रख लिए और अपनी मशीनरी यूज की, ओन मशीनरी यूज की, ओके फॉर जेवी। हाँ, यहां मेंबर जो है उसको 400 रुपए मिल रहे हैं अपने मशीनरी यूज करने के लिए, ये सर्विस मानी जाएगी। ओके, तो यहां पे देखो, operating member uses its own machinery and therefore providing service within the scope of supply, because here operating member is recovering the cost appropriate toward the machinery and services from other, okay, other JV member in their participating interest ratio. मतलब क्या, यहाँ पे जो मेंबर ओके अपनी मशीनरी यूज कर रहा है अगेंस्ट दिस 400 रुपीज या जो भी कलेक्शन हुआ है, तो वो मेंबर जेवी को सर्विस दे रहा है, तो यहाँ पे उसका जो कंट्रीब्यूशन है मशीनरी देना, ओके, वो कंट्रीब्यूशन यहाँ पे कैपिटल कंट्रीब्यूशन नहीं बोला जाएगा, कैश कॉल नहीं बोला जाएगा, ओके, वो सर्विस बोली जाएगी और उसके ऊपर जीएसटी आएगा।
ओके, सिंपल वर्ड में बताओ क्या सर कंक्लूड क्या करें? कंक्लूड ये करें कि अगर मेंबर पैसा दे रहे हैं और फंड रेज हो रहा है एज अ कैपिटल कंट्रीब्यूशन दे रहे हैं तो उसके ऊपर जीएसटी नहीं आएगा, वो ट्रांजैक्शन इन मनी है। लेकिन मेंबर कैपिटल कंट्रीब्यूशन के बजाय अपनी मशीनरी यूज करके सर्विस दे रहा है तो वो सर्विस बोली जाएगी और उसके ऊपर जीएसटी आएगा। दैट्स ऑल। ओके, ये आपको यहाँ पे कंक्लूड करना है। और ये इस तरह से हमने seven one A with okay seven one A complete किया विद दिस क्लैरिफिकेशन। डन। चलिए अब आ जाते हैं सेवन वन बी। ओके, हमारा अगर आपको याद होगा तो सेवन वन ए हो गया। ओके, सेवन वन ए हो गया। ए ए हमारे चार्ट में कहाँ लिखना मैं बताऊंगा, पर आपने चार्ट बनाया होगा सेक्शन सेवन का, तो सेक्शन सेवन वन और सेक्शन सेवन टू। सेवन वन में हमने यहाँ पे ये देखा कंसिडरेशन है और विदाउट कंसिडरेशन है। अब कंसिडरेशन में हमने ये देखा सेवन वन ए जो हमने कंप्लीट किया और सेवन वन बी, और सेवन वन ए के नीचे सेवन वन ए ए हमें ड्रॉ करना है जो हम करेंगे। ओके, सेवन वन ए हो गया, सेवन वन ए ए हो गया जो हम चार्ट में ड्रॉ करेंगे, और सेवन वन बी अब हम देखेंगे हमारे चार्ट का, पहले देख लेते हैं फिर हम इसको चार्ट में लिख लेते हैं। ओके, तो चलिए देखते हैं सेवन वन बी। सेवन वन बी क्या कहता है? Supply includes import of services for consideration whether or not in the course or furtherance of business. ये इंपॉर्टेंट लाइन है, whether or not in the course or furtherance of business. किसी को याद आ रहा है क्या भाई? आपने पढ़ा था कभी, किसी को याद आ रहा है क्या सेवन वन बी? चलिए, जब जब हमने कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया देखा तो हमने यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में अगर आपको याद होगा तो आर्टिकल आपको वहां आना है तो आप आ सकते हो। ओके, यहाँ पे <clears throat> 269 ए में हमने ये देखा था कि इंपोर्ट ट्रांजैक्शन होते हैं 269 ए में। जाओ, अगर आपको स्टार्टिंग पहले चैप्टर में सिक्स सेवन नंबर पे होगा, पेज नंबर अगर देख लेते हो तो 269 ए आर्टिकल में कहा गया इंपोर्ट ऑफ गुड्स होगा और सर्विसेज होगी तो ये इंटरस्टेट माना जाएगा, ये इंटरस्टेट माना जाएगा, ओके, इंटरस्टेट ट्रांजैक्शन माना जाएगा, ये in the course of interstate माना जाएगा, ठीक है। और इस प्रोविजन को ध्यान में रखते हुए जब हमारा एक्ट बना तो भाई वो तो कॉन्स्टिट्यूशन था, वो तो कॉन्स्टिट्यूशन था, तो हमें एक्ट में भी ओके इसको स्टेटस रखना है कि जो इंपोर्ट ऑफ सर्विस है ओके उसको एक्ट में भी स्टेटस देना है कि वो सप्लाई है, क्योंकि यहां से ही एक्ट बनेगा और एक्ट में हमको लिखना पड़ेगा जो कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से दिया है। आप ऐसा नहीं प्रिज्यूम कर सकते कॉन्स्टिट्यूशन ने दे दिया फिर एक्ट में क्यों लिखो, नहीं नहीं, कॉन्स्टिट्यूशन में दिया तो भी एक्ट में तो आपको उसकी प्रोविजन रखना है। तो अब देखो एक्ट में क्या किया इन्होंने, एक्ट में ये किया, ध्यान से सुनना बहुत इंपॉर्टेंट है। आईजीएसटी एक्ट में कहा गया और यहां पे सीजीएसटी एक्ट में सप्लाई डिफाइंड हुआ। ध्यान सुनना, सीजीएसटी एक्ट में, आईजीएसटी एक्ट में जब आईजीएसटी एक्ट पढ़ा होगा तब ये कहा गया कि जो इंपोर्टेड गुड्स होगा, अगर आपका इंपोर्टेड गुड्स होगा तो ये सप्लाई माना जाएगा, ये सप्लाई माना जाएगा, और इस सप्लाई पे जीएसटी आईजीएसटी लगाने का पावर, ओके, इस सप्लाई पे आईजीएसटी लगाने का पावर ये कस्टम टैरिफ एक्ट 1975 में एसीडी 37 में रहेगा। ये पॉइंट समझा के मुझे बताओ, ओके, ये पॉइंट समझा के मुझे बताओ। एक्ट में आईजीएसटी जो है, एक्ट कहता है कि इंपोर्टेड गुड्स ये सप्लाई माना जाएगा और इसमें जीएसटी लगाने का पावर कस्टम टैरिफ एक्ट में in the form of ACD 37 रहेगा। ये समझा क्या आपको? समझा होगा तो यस कहिएगा। पर अगर हम बात करें तो कस्टम में सिर्फ गुड्स पे एसीडी 37 लगता है। व्हाट अबाउट सर्विस? तो सीजीएसटी एक्ट सेक्शन 7(1)(b ये स्पेशली बनाया गया कॉन्स्टिट्यूशन की इस प्रोविजन को ध्यान में रखते हुए, और ये कहा गया कि ये जो है इंपोर्ट ऑफ सर्विस की अगर हम बात करें तो इंपोर्ट ऑफ सर्विस ये 7(1)(b में सप्लाई माना जाएगा, ये सप्लाई माना जाएगा। इंपोर्ट ऑफ सर्विस 7(1)(b में सप्लाई माना जाएगा। तो 7(1)(b हम क्यों पढ़ रहे हैं? क्योंकि गुड्स तो कस्टम ने कवर कर लिया, पर क्या सर्विस इंपोर्ट होती है तो वो सप्लाई है? हाँ, वो सप्लाई है, और वो सप्लाई इंटरस्टेट है।
वो सप्लाई इंटरस्टेट है। ओके, ये हम आईजीएसटी में पढ़ेंगे, बट पहले उसको सप्लाई का स्टेटस दिया गया। अगर जो लाइन अब मैं कहने जाना, जाने वाला हूं, आपके सब थॉट बाजू में रखना, ओके, सब थॉट बाजू में रखना, और जो मैं कहने, अ, यहाँ जा रहा हूं वो सीधा दिमाग में घुसाना। सप्लाई जो सेक्शन 7 है वो सारे एक्ट के लिए सेक्शन यही सेक्शन है। आप सीजीएसटी पढ़ो सेक्शन 7 से ही सप्लाई फिक्स होगा, आईजीएसटी पढ़ो, यूटीजीएसटी पढ़ो, एसजीएसटी पढ़ो, कोई भी एक्ट आप पढ़ो, सप्लाई सेक्शन 7 से ही फिक्स होगा। ओके, सप्लाई हर एक्ट में डिफाइंड नहीं है, यूटीजीएसटी में डिफाइंड नहीं है, आईजीएसटी में डिफाइंड नहीं है। ओके, सब एक्ट ने कह दिया कि भाई यहाँ पे सप्लाई मतलब जो सेक्शन 7 ऑफ सीजीएसटी एक्ट है वही सप्लाई माना जाएगा। ओके, बात समझ में आई क्या? ये वाली समझ में आई तो 7 टाइप करो। इसलिए मैं हर एक्ट में आईजीएसटी में what do mean by supply नहीं पढ़ाऊंगा। हाँ, आईजीएसटी में यह कहा गया है कि जो सप्लाई आपने सेक्शन 7 में देखा ऑफ सीजीएसटी एक्ट, वो इंट्रा कब होगा, इंटर कब होगा, वो बाद में देखेंगे। इंट्रा इंटर का स्टेटस बाद में लेंगे, पर सप्लाई यही है। ओके, तो सप्लाई जो है वो सेवन वन बी में होगा। अब वो इंटरस्टेट सप्लाई है, ये तो कॉन्स्टिट्यूशन ने भी कहा, और जहां तक है आईजीएसटी एक्ट भी कहेगा कि ये भी सप्लाई इंटरस्टेट है, इस पे आईजीएसटी लगेगा। लेकिन सेक्शन सेवन वन बी में ओके, ये जो इंपोर्ट ऑफ सर्विस है ये सप्लाई तभी माना जाएगा, ये बहुत बड़ा टर्निंग पॉइंट है। ओके, ये सप्लाई कब माना जाएगा? देखो, import of service, import of service supply तभी माना जाएगा अगर ये फॉर कंसिडरेशन होगा, मतलब फ्री इंपोर्ट सर्विस पे जीएसटी नहीं आता है। Very important point. Okay, section seven one B कहता है कि अगर ये फॉर कंसिडरेशन होगा तो ही सप्लाई माना जाएगा, तो ही इंपोर्ट ऑफ सर्विस पे जीएसटी आएगा। ओके, इंपोर्ट फॉर कंसिडरेशन होगा। और दूसरी एक खास बात इन्होंने क्या कही, ये सर्विस अगर फॉर कंसिडरेशन इंपोर्ट हुई, ओके, फिर वो whether, whether और नॉट फॉर ओके बिजनेस, मतलब इन द कोर्स और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस, ये बहुत टर्निंग पॉइंट है। ओके, ये क्या कहते हैं, पहले तो देखो इंपोर्ट ऑफ सर्विस पे जीएसटी लगाए नहीं लगाए, आईजीएसटी लगाए नहीं लगाए, ये बात दूसरी है। ओके, पहले ही सेवन वन बी का उसको सप्लाई मानो। अब सेवन वन बी का सप्लाई मानो मतलब क्या, मतलब ओके ये तीनों कंडीशन फुलफिल करो कि आपने सर्विस इंपोर्ट की है, आपने सर्विस इंपोर्ट की है, दूसरी बात फॉर कंसिडरेशन है जिसमें कंसिडरेशन इन्वॉल्व होना जरूरी है, और तीसरी बात ओके वो बिजनेस के लिए हो या ना हो, ओके उसके ऊपर जीएसटी आएगा। मतलब जो सेवन वन ए में वड़ा पाव पड़ा था आपने और वो मेन सप्लाई का क्राइटेरिया पड़ा था, उसमें हमने क्या बोला, उसमें सेवन वन ए में बोला कि in the course of business होगा। कम ऑन यार, in the course of business होगा तो ही जीएसटी आएगा, लेकिन इंपोर्ट ऑफ सर्विस को वो आप क्राइटेरिया नहीं लगाओगे। जिसने भी सर्विस इंपोर्ट की वो उसने बिजनेस के लिए की या ना की, ओके कंसिडरेशन दिया होगा तो जीएसटी आएगा। थ्योरेटिकली समझा क्या पहले बताओ।
थ्योरेटिकली समझा, एग्जांपल मैं लूंगा, थ्योरेटिकली समझा क्या, वेदर और नॉट फॉर बिजनेस। और मैं आपको बता देता हूं, अगर आप सर्विस इंपोर्ट करते हो, ओके, तो ये केस में इंपोर्ट ऑफ सर्विस पे, on import of service, import of service RCM लगता है। आरसीएम मतलब रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म लगता है, यानी टैक्स रिसिपिएंट को देना होता है। ओके, और अब आपका एक एक सवाल होगा, सर ये जो दो कंसिडरेशन है, ये दो कंडीशन है, कंसिडरेशन होना चाहिए, whether for not for business होना चाहिए, ये जो है कंसिडरेशन होगा तो ही हम जीएसटी देंगे। ये इंपोर्ट ऑफ गुड्स को अप्लीकेबल है क्या? नहीं, ये जो है seven one B only applicable to import of service. मतलब क्या, अगर आपने गुड्स इंपोर्ट किया होगा तो it is totally govern by customs act, और कस्टम एक्ट के हिसाब से आप कंसिडरेशन दो या नो, दो या ना दो, goods imported that's all, basic custom duty और एसएडी लग गया। वहां फ्री भी आया होगा ना तो भी एसडी देना, एसडी थ्री सेवन देना पड़ता है। वहां फ्री भी आया होगा तो एसडी थ्री सेवन देना पड़ता है। कस्टम हुआ होगा तो डेफिनेटली आपको समझ गया, नहीं हुआ होगा तो कस्टम में समझा दूंगा। अभी जो भी हम बात कर रहे हैं वो इंपोर्ट सर्विस की बात कर रहे हैं। इंपोर्ट सर्विस पे जीएसटी तभी आएगा जब कंसिडरेशन होगा। And similar not applicable for goods, goods totally govern by customs act. Okay, तो जीएसटी तभी कंसिडरेशन होगा और वो बिजनेस के लिए आए या ना आए आपको जीएसटी वो सप्लाई माना जाएगा और आरसीएम देना पड़ता है। चलो ओके, ये कॉन्सेप्ट आपको समझ में आया होगा, आई होप ओके ये क्लैरिटी आपको मिली होगी, यस और नो। देखो बेटा, इसमें एक सवाल आपका आ सकता है कि सर इन्होंने ऐसा क्यों किया, इन्होंने ऐसा क्यों किया, यहां पे ऐसा कंडीशन क्यों रखा कि whether or not for business. थोड़ा डेप्थ में लेके जाओ आपको, थोड़ा इमेजिन करो सिचुएशन, इमेजिन करो सिचुएशन। ओके, यूएसए का बंदा है, ओके यूएसए का बंदा है, देखो हाँ, और ये यूएसए का बंदा सर्विस दे रहा है, सर्विस दे रहा है और सर्विस इंडिया में इंपोर्ट हो रही है। ओके, सर्विस दे रहा है, सर्विस इंडिया में इंपोर्ट हो रही है। ये जो सर्विस इंडिया में इंपोर्ट हो रही है बेटा, यहाँ पे ध्यान से सुनिएगा, ये बंदा मैनेजमेंट कंसल्टेंसी, सॉफ्टवेयर कंसल्टेंसी, जो भी सर्विस इंडिया में इंपोर्ट हो रही होगी, और अभी तो कंटिन्यूअस इंपोर्ट हो रही है, आजकल तो ऑनलाइन ज़माने में बाहर से सर्विस लेना कोई बड़ी बात नहीं होगी। ओके, बहुत सारी सॉफ्टवेयर इंक्रिप्शन सर्विस बाहर से ली जा रही है। ओके, तो दुनिया कोई भी सर्विस इंपोर्ट हुई होगी। <clears throat> हो सकता है कि रिसिपिएंट ने पर्सनल पर्पस के लिए ली हो सर्विस, पर्सनल पर्पस के लिए, और आरसीएम है, आरसीएम है मतलब टैक्स रिसिपिएंट को देना पड़ता है। सर ये आरसीएम क्या होता है नहीं पता तो डूब मरो। ओके, नहीं पता तो डूब मरो, नहीं तो चैप्टर इसके बाद नेक्स्ट चैप्टर में पढ़ा होगा आरसीएम क्या होता है। ओके, रिवर्स चार्ज है, रिसिपिएंट टैक्स देता है उसका। तो अब सवाल क्या है, ओके, सवाल ये है कि सर उन्होंने ऐसा क्यों कहा कि भाई ये बिजनेस में यूज करे या ना करे? देखो, मैंने आर्किटेक्ट सर्विस बाहर से लिया, मैं बहुत बड़ा बंगलो बाँध रहा हूँ, फार्म हाउस बाँध रहा हूँ, और मैंने आर्किटेक्ट यहाँ पे जर्मनी का लगाया, जर्मनी से आर्किटेक्ट आ रहा है, मेरा फार्म हाउस का सर्विस दे रहा है, भाई साहब मेरे पर्सनल पर्पस के लिए दे रहा है। अगर मेरे एंगल से देखा जाए तो बिजनेस के लिए नहीं होगा। अब इमेजिन करो कि अगर मैं ये कह दूं कि भाई मैंने बिजनेस के लिए नहीं दी, आ, न, सर्वि-, ये सर्विस मैंने बिजनेस के लिए नहीं लिया, मैं टैक्स नहीं दूंगा, तो इसमें गड़बड़ क्या हो जाएगी? गड़बड़ ये हो जाएगी, सुनना, गड़बड़ ये हो जाएगी कि यहां पे आप बिजनेस के लिए नहीं ले रहे हो, पर वो तो बिजनेस कर रहा है ना भाई। अगर वो इंडिया में होता आर्किटेक्ट और उससे आप सर्विस लेते तो जीएसटी तो लगता ना। ओके, आप, आपसे हमें क्या लेना देना, सिर्फ वो तो आरसीएम है इसलिए आप टैक्स देना है। आप बिजनेस के लिए यूज करो या ना करो, वो फिरंगी तो कमा के जा रहा है ना। फिरंगी अगर वो इंडिया में होता तो जीएसटी देता ना। तो इसलिए यहां पे रिसिपिएंट बिजनेस के लिए यूज करे या ना करे, सामने वाला तो बिजनेस कर रहा है ना भाई, और इसलिए रिवर्स चार्ज में यहां पे टैक्स आएगा। ओके, इसलिए यहां पे जो है वो रिसिपिएंट लेने वाला बिजनेस के लिए यूज करे या ना करे, बिजनेस वाला क्राइटेरिया उसको नहीं लगेगा। अगर कंसिडरेशन होगा ओके तो वो केस में जीएसटी देना पड़ेगा, कंसिडरेशन होगा तो वो केस में जीएसटी देना पड़ेगा। समझा या नहीं समझा? I hope okay inter level पे इतना डेप्थ तो आपको पढ़ाया नहीं होगा। हाँ, आपने मेरा क्लास किया होगा तो डेफिनेटली मैंने ये इंटर लेवल पे ही पूरे डेप्थ में पढ़ा दिया था। ओके चलिए, यस और नो? तो इसलिए यहाँ बिजनेस का क्राइटेरिया नहीं रखा क्योंकि लायबिलिटी रिसिपिएंट पे है। ओके, रिसिपिएंट का, रिसिपिएंट बिजनेस कर रहा है या नहीं कर रहा, उससे क्या लेना देना है, सप्लायर तो बिजनेस करके चल रहा है। ओके, इसलिए रिवर्स चार्ज में इंपोर्ट सर्विस पे यहाँ पे जीएसटी देना पड़ेगा अगर कंसिडरेशन होगा तो, अगर कंसिडरेशन होगा तो। डन, ये हमने देखा यहाँ पे। चलो यहाँ एक ब्रेक लेते हैं और आगे का डिस्कशन ब्रेक के बाद कंटिन्यू करेंगे। यहाँ ब्रेक लेते हैं और आगे का डिस्कशन हम ब्रेक के बाद कंटिन्यू करेंगे। डन बेटा, चलिए यहाँ रुकते हैं।
चलिए सो दोस्तों यहाँ पे क्लॉज बी क्या कहते हैं, supply includes import of service for consideration. Consideration को ऐसा बादल करो, मतलब फ्री इंपोर्ट सर्विस पे जीएसटी नहीं आएगा, whether और not in the course और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस। नीचे नोट्स दी हैं, import of service taxable only if there is a consideration. Okay, लिखना हो तो आगे लिख सकते हो। और दिया हुआ है free import of service not liable to GST unless mention in para 4 of schedule 1। आगे शेड्यूल 1 का पैरा 4 देखेंगे। ओके, उसमें कुछ स्पेसिफिक सिचुएशन ली है, पर अभी तो यही अंडरस्टैंडिंग डेवलप करो कि इंपोर्ट ऑफ सर्विस, सुनना, इंपोर्ट ऑफ सर्विस अगर फ्री है, जैसे आप ओके ऑनलाइन वेबसाइट एक्सेस कर रहे हो फ्री, यूट्यूब एक्सेस कर रहे हो फ्री, बाहर से सर्विस मिल रही है, चलो अब इंडिया में यूट्यूब का ऑफिस बन चुका है, नेटफ्लिक्स पहले बाहर से फ्री एक्सेस कर रहे थे, फ्री फ्री इन शॉर्ट कोई भी सर्विसेज अब तो ऑनलाइन में तुमको पता भी नहीं चलती है कि बाहर की सर्विस है या नहीं है, कोई भी सर्विस आप फ्री इंपोर्ट करें उसके ऊपर जीएसटी नहीं है, एक्सेप्ट शेड्यूल 1 पैरा 4। अब ये तीसरा वाला पॉइंट आपको कंफ्यूज कर सकता है, अभी ध्यान से पढ़ लेना, अभी ध्यान से समझ लेना, बाद में व्हाट्सअप नहीं करना मेरे को। ओके, तीसरा वाला पॉइंट पहले पढ़ते हैं। Even if service is imported for purpose other than business, it would be treated as supply.
अगर आपने पर्सनल पर्पस के लिए भी सर्विस इंपोर्ट की, सप्लाई बोला जाएगा। मतलब जो मैं क्लॉज बी में बोल रहा हूं, क्लॉज बी ये कहता है सप्लाई है या नहीं है। अगर आपने बिजनेस के लिए नहीं भी यूज किया, खुद के लिए भी सर्विस इंपोर्ट किया फॉर कंसिडरेशन, तो सप्लाई तो बोला जाएगा। But if import of service by an individual in relation to any purpose other than commerce, industry or any other business or profession, then it covered under the exemption. लेकिन सप्लाई तो है, टैक्सेबल तो है, पर फिलहाल उन्होंने एग्जम्पशन दिया है इंडिविजुअल को, इंडिविजुअल को जो अदर देन बिजनेस के लिए इंपोर्ट कर रहा है। सर दोनों में डिफरेंस क्या है? बहुत डिफरेंस है। क्लॉज बी में मैं ये नहीं पढ़ा रहा हूं कि टैक्स आएगा नहीं आएगा, क्लॉज बी में ये पढ़ा रहा हूं कि सप्लाई बोला जाएगा क्या? हाँ बोला जाएगा सप्लाई। ओके, किसी इंडिविजुअल ने सर्विस इंपोर्ट किया फॉर पर्सनल पर्पस, सप्लाई बोला जाएगा, पर गवर्नमेंट ने पब्लिक इंटरेस्ट को ध्यान में रखते हुए अभी फिलहाल उसको एग्जम्पशन रखा है। मतलब इंडिया के किसी इंडिविजुअल ने अगर अपने पर्सनल पर्पस के लिए फॉर कंसिडरेशन सर्विस इंपोर्ट की, जैसे आर्किटेक्ट सर्विस मैंने इंपोर्ट की फॉर मैं, अ, पर्सनल बिल्डिंग, तो अभी फिलहाल एग्जम्प्ट है, फ्यूचर में टैक्सेबल हो सकता है। ओके, क्यों टैक्सेबल हो सकता है? क्योंकि सप्लाई का स्टेटस ऑलरेडी है उसको, सप्लाई का स्टेटस ऑलरेडी है। इन शॉर्ट ओके, ये सप्लाई है बट एग्जम्प्टेड है। ये समझा क्या? समझा होगा तो फटाफट थ्री टाइप करो। और एग्जाम उसको ही किया जा सकता है जो सप्लाई है, एग्जाम उसको ही किया जा सकता है जो टैक्सेबल है, ठीक है। पर ये एग्जाम्पशन सबको नहीं है, ये एग्जाम्पशन सिर्फ इंडिविजुअल को है जो अपने पर्सनल पर्पस के लिए इंपोर्ट करता है। तो आईजीएसटी एक्ट में एग्जाम्पशन चैप्टर में इसको और डिटेल में देखेंगे, उसको एग्जाम्पशन दिया गया। Also in case of import of service RCM is applicable, import of service को आरसीएम एप्लीकेबल होगा। चलिए example, Mister A, a proprietor, has received an architect service for his personal residence from an architect located in New York at an agreed consideration US dollar 5000. Architect service Lee US dollar 5000. Whether it would be treated as supply and liable to GST. पहला सवाल क्या है, क्या वो सप्लाई बोला जाएगा क्या? अगर इंडिविजुअल है और इस इंडिविजुअल ने सर्विस ली ओके अपने पर्सनल पर्पस के लिए, ओके, जिसका कंसिडरेशन भी दिया डॉलर फाइव थाउजेंड, क्या वो सप्लाई बोला जाएगा? Yes, it's a supply under section seven one B ये सप्लाई है। पर क्या जीएसटी आएगा क्या? तो फिलहाल जीएसटी एग्जम्प्ट है, फिलहाल जीएसटी एग्जम्प्ट है। आई होप ये पॉइंट आपको समझा होगा। ओके, यहाँ पे ये एक इंपॉर्टेंट डिस्कशन था इंपोर्ट ऑफ सर्विसेज में, ठीक है। तो चलिए ये कॉन्सेप्ट हमने यहाँ पे देखा regarding to import of service. अगर आप बेर एक्ट में आते हो तो बेर एक्ट में हमने सेक्शन सेवन वन ए, मैंने बुक्स में बहुत सिंप्लीफाइड वर्ड यूज किए हैं, लेकिन मैं साथ साथ में बेर एक्ट ले रहा हूँ जिससे आपको लीगल जॉर्गन्स भी समझेंगे। और नेक्स्ट मैं आपको बता दूं कि एग्जाम के हिसाब से सिंपल वर्ड में कैसे लिखना चाहिए वो भी समझेगा। आपको लीगल जॉर्गन्स एग्जाम में यूज ही करना ऐसा नहीं है, ठीक है। तो now section seven one A complete किया।
ए ए कंप्लीट किया। <clears throat> ए ए मतलब अगर क्लब एसोसिएशन अपने मेंबर को सर्विस दे रहा है तो एक्सप्लेनेशन कहता है कि कोई भी एक्ट का कोई भी डिसीजन बाजू में रखो, ये पर्सन और उसके मेंबर सेपरेट एंटिटी माने जाएंगे, सेपरेट पर्सन माने जाएंगे, ये एक्सप्लेनेशन कहता है। बी हमने कंप्लीट किया, importation of service for consideration when whether और not in the course और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस। अब बात है बेटा सी, एक्टिविटीज। अब सी क्या कहता है, सप्लाई इंक्लूड्स, सप्लाई में अब चौथी एक्टिविटी आ रही है, supply includes activities specified in schedule 1 made और agreed to be made without consideration. और साथ साथ में शेड्यूल 1 में देखेंगे, शेड्यूल 1 में यहाँ पे नीचे मैंने ओके बेयर टेक्स्ट लिया है। शेड्यूल 1 में टोटल 4 पैराज हैं और ये 4 पैराज ओके ये बेयर टेक्स्ट हमें और डिटेल में और अच्छे से देखना है। डन, ओके। तो चलिए अब यहाँ पे हम हमारे नोट से सिंप्लीफाइड वर्ड में इसको समझने की कोशिश करते हैं। अब आते हैं बेटा एक्टिविटी विदाउट कंसिडरेशन, जिसको मैं नाम दे रहा हूँ डीम सप्लाई, इसको डीम सप्लाई भी कहा जाता है। Seven one C, seven one C, it provides that supply includes activities specified in schedule 1 made or agreed to be made without consideration. Without consideration. अगर हम हमारे चार्ट में आते हैं सेक्शन 7 के, ओके सेक्शन 7 के क्या था बेटा, 1 एंड 2। ओके, सप्लाई इंक्लूड्स, सप्लाई एक्सक्लूड्स। 1 में with consideration and without consideration, without consideration. With consideration में सेवन वन ए, नीचे हम लिखेंगे सेवन ए ए, ए कंप्लीट होने के बाद, और सेवन वन बी, सेवन वन बी और ये सेवन वन ए हमने देख लिया, और सेवन वन ए ए भी हमने देख लिया। ओके, अब आते हैं सेवन वन सी पे। ओके, सेवन वन सी कहता है कुछ एक्टिविटी जो शेड्यूल 1 में दी गई, कुछ एक्टिविटी जो शेड्यूल 1 में दी गई जिसमें फ्री भी होगी, विदाउट कंसिडरेशन भी होगा, तो भी सप्लाई बोला जाएगा। चलो ये वाला पार्ट देखते हैं, विदाउट कंसिडरेशन वाला आ जाते हैं। यहाँ पे शेड्यूल 1 का डिस्कशन। ओके, शेड्यूल 1 का जन्म हो रहा है। ओके, आज उसका जन्म हुआ है, पेड़े बांटो। शेड्यूल 1 अब जन्मा है। ओके, और ये सेवन, सेवन वन सी से जन्मा है, और ओके नाइन नाइन से जन्मा सेक्शन 7, सेक्शन 7 से जन्मा सेवन वन सी, सेवन वन सी से जन्मा प्यारा 1। ओके, तो ऐसा ट्री, फैमिली ट्री बढ़ते जा रहा है। अब शेड्यूल 1 क्या कहता है, जिसमें पैरा 1, ओके बधाई हो बधाई हो, शेड्यूल 1 का जन्म हुआ, उसके अंदर पैरा 1 का भी जन्म हो रहा है, बहुत फास्ट जन्म हो रहा है। <laughs> ठीक है, पैरा 1 क्या कह रहा है देखो, बड़ा प्यारा पैराग्राफ है। परमानेंट ट्रांसफर, भाई ये परमानेंट वर्ड है। ओके, परमानेंट ट्रांसफर और disposal of business asset, business asset where ITC, where ITC has been availed on such asset. चलिए अब यहाँ पे एक टर्म को देखते हैं, परमानेंट मतलब वापस आने वाला नहीं है, और दूसरा बिजनेस असेट।
ओके, दूसरा business asset. Okay, permanent transfer of business asset बोला है। What is the difference between business asset, थोड़ा टर्म्स को समझ लेते हैं, business asset and capital asset. Okay, business asset and capital asset, इसमें क्या डिफरेंस है, कोई बता पाएगा? आपके डिफरेंस का वेट करूंगा, कोई बता पाएगा? बिजनेस असेट और कैपिटल असेट का डिफरेंस क्या है, कोई बता पाएगा? अगर आपने बैलेंस शीट देखी होगी तो बैलेंस शीट में आपकी फिक्स असेट आती है जिसे कैपिटल असेट। फिक्स असेट में इमूवेबल भी होता है और मूवेबल भी होता है। मूवेबल में ओके हो सकता है आपका फर्नीचर, ओके फर्नीचर, उसके बाद में कार, ओके और अदर बहुत सारी असेट, इमूवेबल में बिल्डिंग वगैरह एक्सेट्रा। ओके का ये आपकी फिक्स असेट जो कैपिटल असेट भी हुई, फिर करंट असेट भी होती है, करंट असेट भी होती है, और करंट असेट में कैश वगैरह, और यहाँ पे स्टॉक भी होता है। मेरा स्टॉक से कंसर्न है क्योंकि कैश तो मनी है। तो अब वो क्या बात करते हैं, वो आपके बैलेंस शीट पे फोकस कर रहे हैं और वो कहते हैं आपकी जो भी बिजनेस असेट होगी, मतलब बिजनेस असेट का मतलब क्या, मतलब आपकी current, non current, short term, long term, operating, okay, capitalise as well as tangible, intangible, आपकी बिजनेस असेट जो होगी, जो गुड्स के डेफिनेशन में आती है या सर्विस के डेफिनेशन में आती है, आपकी जो भी असेट होगी, ध्यान से सुनना, अगर इस असेट को आपने परमानेंट ट्रांसफर कर दिया, परमानेंट ट्रांसफर कर दिया including stock in trade, stock in trade भी आपका बिजनेस असेट है। ओके, उन्होंने कैपिटल असेट वर्ड यूज नहीं किया, बिजनेस असेट वर्ड यूज किया। ओके, ऑल असेट आपका स्टॉक इन ट्रेड है जो गुड्स है, और ये परमानेंट ट्रांसफर किया है आपने, और ये परमानेंट आपने किसी को फ्री दे दिया भाई, ओके आपने फ्री दे दिया, या स्टॉक का कोई गुड्स आपने as a free sample free दे दिया, स्टॉक का फ्री सैंपल दे दिया, डोनेशन दे दिया। ओके आ, भाई आ, आपने नया नया बिजनेस चालू किया है तो नया नया बिजनेस चालू किया तो आपने बालाजी ट्रस्ट को पहला कंसाइनमेंट फ्री दे दिया। ओके होता है, बहुत से लोग बालाजी को पहला कंसाइनमेंट फ्री दे देते हैं। तो अगर आपने फ्री दिया है, विदाउट कंसिडरेशन दिया है, सुनना ध्यान से, विदाउट कंसिडरेशन दिया है, ओके, तो इवन दो ये फ्री होगा, ये सप्लाई माना जाएगा, ये सप्लाई माना जाएगा और जीएसटी आएगा ये फ्री एक्टिविटी पे। कब? कब? अगर वो असेट जिसके आपने आईटीसी लिए हो, वो असेट जिसके आपने क्या आईटीसी लिए हो, अगर आपने वो असेट के आईटीसी लिए हो तो सप्लाई माना जाएगा। अब इमीडिएटली आपके दिमाग में सवाल आएगा क्या कि सर अगर मैंने आईटीसी नहीं लिए हो और फ्री बांटे हो तो फिर सप्लाई नहीं। ओके, थॉट प्रोसेस कैसे, चलो मेरे साथ कम ऑन। पहला थॉट, सेक्शन सेवन वन ए जो मेन है, सेक्शन सेवन वन ए जो मेन वड़ा पाव है, सप्लाई तभी बोला जाएगा जब कंसिडरेशन है। सेकंड थॉट, पहले प्रिंट करो, प्रिंट करो पूरा। सेकंड थॉट, फ्री सप्लाई पे जीएसटी नहीं आता है, लेकिन अगर वो सप्लाई शेड्यूल वन के होगे तो ही जीएसटी आता है। बोलो एक बार, बोलो एक बार, फ्री सप्लाई पे जीएसटी नहीं आता है, लेकिन अगर वो शेड्यूल वन के सप्लाई होगे तो ही जीएसटी आता है। अब शेड्यूल वन के सप्लाई मतलब, मतलब पैरा वन, इसमें चार ही पैरास है और ये चार ही पैरास पे ज-, ओके फ्री सप्लाई पे जीएसटी आता है। पहला पैरा, पैरा वन कहता है कि अगर आपने कोई भी बिजनेस असेट होगी जो गुड्स के डेफिनेशन में आती है, मूवेबल प्रॉपर्टी, इमूवेबल प्रॉपर्टी की हम बात नहीं कर रहे क्योंकि इमूवेबल प्रॉपर्टी किसी को फ्री दे दी तो गुड्स के डेफिनेशन में नहीं आता है। गुड्स मतलब any kind of movable property goods के डेफिनेशन में नहीं आता है। ओके, हम बात कर रहे हैं गुड्स होना चाहिए, नो डाउट बेसिक कैरेक्टर तो गुड्स के होने ही चाहिए, जो आपकी बिजनेस असेट है, जो मूवेबल है, जो स्टॉक है, और ये आपने परमानेंटली किसी को फ्री दे दिया। वैसे फ्री देता है, फ्री दिया तो हम जीएसटी नहीं लगाएँगे, लेकिन अगर आपने उसके परचेस करते वक्त या वो फर्नीचर बनाते वक्त उसके परचेसेस के आईटीसी लिए होगे तो फिर वो सप्लाई माना जाएगा। समझा क्या? आईटीसी लिए होगे तो ही सप्लाई माना जाएगा। मतलब, मतलब input tax credit has been availed on such asset तो ही सप्लाई माना जाएगा, वो फ्री सप्लाई पे। चलिए तो ओके, थोड़ा इसको और डिटेल में देखते हैं। There must be a disposal और ट्रांसफर ऑफ बिजनेस असेट। आपने बिजनेस असेट डिस्पोज किए या ट्रांसफर किए। दूसरा, ट्रांसफर और disposal must be permanent, okay permanent किए। उसके बाद में ITC must have been availed on such business asset, उस बिजनेस असेट का आईटीसी आपने लिया, तो वो ये तीन बेसिक कंडीशन है तो ही सप्लाई माना जाएगा। सर अगर आईटीसी नहीं लिया होगा तो, नहीं लिया होगा जैसे, सो परमानेंट ट्रांसफर और disposal of following business asset without consideration, without consideration will not be covered within the para, okay, thus will not be deemed as a supply. कौन सा? Business asset on which ITC is block और नॉट अवेलेबल अंडर जीएसटी। मतलब आपने कार खरीदी और कार ब्लॉक असेट में, ब्लॉक आईटीसी में आती है सेक्शन सेवनटीन फाइव में। अगर आपने आईटीसी नहीं लिया और वो फ्री दे दिया, वो फ्री दे दिया तो फिर जीएस सप्लाई नहीं बोला जाएगा क्योंकि आईटीसी नहीं लिया, ब्लॉक था, या फिर ब्लॉक नहीं था पर आपने लिया नहीं, ओके आपने लिया नहीं। अब देखो मैं मेरा एग्जांपल बताता हूँ, ठीक है।
जो अभी face to face class inter के स्टूडेंट है उनको मुझे टी शर्ट बांटना था। ओके, अराउंड वन थाउजेंड स्टूडेंट्स है फेस टू फेस में। अब मुझे यहाँ पे उनको टी शर्ट बांटना था, मैंने टी शर्ट खरीदी और मुझे पता था कि मैं फ्री बांटने वाला हूँ। ओके, टी शर्ट खरीदी, बिजनेस खर्चा बताया, भाई बिजनेस प्रमोशन खर्चा है, बिजनेस खर्चा बताया, ठीक है ना, टी शर्ट खरीदी, बिजनेस खर्चा बताया, उस पर जीएसटी लग के आया, पर जीएसटी का क्रेडिट मैंने नहीं लिया। क्यों नहीं लिया? क्योंकि मुझे बांटना, मुझे पता था कि मुझे वो ओके फ्री बांटना है। जब पहले से पता था तो मैंने क्रेडिट लिया ही नहीं उसका। Even though I was I am eligible to take ITC, पर मैंने नहीं लिया क्योंकि मुझे फ्री बांटना था। तो ऐसे केस में अगर आपने क्रेडिट ही नहीं लिया होगा तो फ्री बांटो, सप्लाई नहीं बोला जाएगा। पर आपने क्रेडिट ले लिया और बाद में फ्री बांटा तो फिर सप्लाई बोला जाएगा। ये एक एग्जाम्पल, आपके दिमाग में भी बहुत सारे एग्जाम्पल्स आ सकते हैं, क्वेश्चंस आ सकते हैं, जब मैं कहूंगा पूछो तभी पूछना। दूसरा एग्जाम्पल, ओके, दूसरा एग्जाम्पल, दो साल पहले की बात है, हमने पूरे वी स्मार्ट के कंप्यूटर सिस्टम चेंज किए, जो पुराने ओल्ड कंप्यूटर सिस्टम्स हैं उसके जगह नए कंप्यूटर सिस्टम इंस्टॉल किए। और पुराने ओल्ड कंप्यूटर सिस्टम दो हज़ार अठारह में हमने खरीदे थे, तब जीएसटी आ गया था। अब ऐसे सिचुएशन में, और उसके पहले भी खरीदे होंगे तो मैंने अगर उसका क्रेडिट लिया होगा तो वो क्राइटेरिया अभी भी अप्लीकेबल है ट्रांजिशनल प्रोविजन में, पर हमें इतना पुराना नहीं जाना है, हमें ये समझना है कि आईटीसी मैंने जीएसटी में लिया, तो मैंने जीएसटी में वो कंप्यूटर पे आईटीसी ले लिया था। फिर क्या हुआ, फिर जब दो साल पहले हमने नए कंप्यूटर इंस्टॉल करने का डिसीजन लिया और पुराने कंप्यूटर डिस्पोज करने का डिसीजन लिया, तो मैंने एक चैरिटेबल ट्रस्ट को कंप्यूटर डोनेट कर दिया फ्री ऑफ कॉस्ट। ओके, बारह कंप्यूटर थे, मैंने एक स्कूल को दे दिया कि ले लो आप यूज कर लो, फ्री ऑफ कॉस्ट दे दिया। अब मैंने तो चैरिटी वर्क कर दिया भाई, मजा आ गया, ओके फ्री दे दिया, दिल को अच्छा लगा, ओके, और बच्चों को काम में भी आ रहा है। पर सवाल यह है कि जो मैंने बिजनेस असेट डिस्पोज कर दी, परमानेंट दे दिया, किसी को भी दिया, उन्होंने नाम नहीं लिया, उन्होंने कहा भाई किसी को भी दे, तूने परमानेंट डिस्पोज कर दिया ना, बात को खत्म कर। ओके, अगर तूने परमानेंट डिस्पोज कर दिया, आपकी असेट फ्री दे दी, बस एक ही सवाल पूछे थे, क्या वो सवाल पूछेंगे, तूने आईटीसी लिया था क्या जब तूने परचेस किया था? अगर तूने परचेस करते वक्त आईटीसी लिया होगा तो तूने फ्री बांटा होगा, तो भी तुझे जीएसटी देना पड़ेगा। चलो मैंने कहा ठीक है भाई, मैं तो लॉ लॉ पढ़ाता ही हूं, मैं जीएसटी दूंगा, और ये जीएसटी मैं कस्टमर से कलेक्ट करूं या ना करूं, मुझे तो देना पड़ेगा। ओके, हो सकता है वो चैरिटेबल ट्रस्ट मुझे नहीं दे रही उसका जीएसटी, मैं बर्डन पास ऑन नहीं कर पा रहा हूँ। गवर्नमेंट कहती है हमें उससे कोई लेना देना नहीं कि तू बर्डन पास ऑन कर पा रहा है नहीं कर पा रहा है, तूने ट्रांसफर किया, तूने आईटीसी लिया, हमें आईटीसी लिया ना, ओके, हमें उसका आउटवर्ड सप्लाई पे जीएसटी दे, बात को खत्म कर। ओके, बात को खत्म कर। ओके, रिजल्ट ये समझ में आया क्या? ये हुआ कि तुमने कोई भी असेट फ्री दी जिसके आईटीसी लिए, गवर्नमेंट को आईटीसी से प्रॉब्लम है। ओके, आईटीसी लिया इसलिए उसको सप्लाई ट्रीट किया गया, क्योंकि आईटीसी हमने तुमको क्रेडिट इसलिए दिया था क्योंकि तुम बिजनेस में यूज करोगे, कैस्केडिंग इफेक्ट नहीं होगा, तुम तो फ्री बांट रहे हो। दूसरी बात, एक बहुत सारी बहुत सी बार ये भी केस स्टडी आती है, और केस स्टडी क्या आती है सर, ओके, और ये आप डे टू डे लाइफ में या ऑफिस में ये फेस कर रहे होगे, सर ये बताओ <clears throat> कि मैंने पांच एसी खरीदने हैं सर, उसमें के चार एसी हमें बिजनेस में यूज करने और एक एसी घर पे लेके आ जाएंगे जो बिजनेस में यूज नहीं करेंगे, बिजनेस के लिए अपने पर्सनल के लिए लेके आ जाएंगे। पर सर पांचों एसी में हम बिजनेस के नाम पे खरीदते हैं, बिजनेस के नाम पे बिल लिया ना सर तो क्रेडिट मिल जाता है, और ऐसा आपने day to day life practice में देखा होगा, आके क्रेडिट मिल जाता है। आपने क्या किया, पांचों एसी अपने जीएसटी पे परचेस की और अपने जीएसटी पे परचेस करके उसका क्रेडिट ले लिया, आपके टू बी में अपडेट भी हो गया, जीएसटी आर टू बी में अपडेट भी हो गया, आपने उसका क्रेडिट भी क्लेम कर लिया, और उसमें का एक एसी आप घर पे लेके आ गए। भाई साहब जो एक एसी आप घर पे लेके आ गए ना, वो ये पैरा ट्रिक हो जाता है वहां पे, और ये पैरा ट्रिक हो जाता है कि बिजनेस असेट आपने परमानेंट बिजनेस से शिफ्ट कर दी घर पे। परमानेंट अगर आपने बिजनेस असेट शिफ्ट कर दी तो जो आपने पर्सनल पर्पस के लिए यूज किया, अगर उसका आईटीसी लिया होगा तो वो सप्लाई माना जाएगा और उसका जीएसटी देना पड़ेगा। इसलिए ओके आपको ओके इतना इजी नहीं है। हाँ, लोग करते हैं, डिपार्टमेंट को पता नहीं चलता है, अभी तक कोई एक्शन नहीं हुई, वो बात अलग है। फ्रॉड करना पाप नहीं है, पर पकड़े जाना, जब भी पैरा वन में आप पकड़े जाओगे तो आपको जीएसटी देना है। पकड़े जाना पाप है भाई, फिर तो पूरी बारात आएगी, टैक्स तो दूल्हा रहेगा, बाराती, पेनल्टी, फाइन, अरे सब बाराती अपना काम करके जाएंगे, डांस करके जाएंगे। ओके, अब एक सवाल इसमें यह भी आ सकता है कि सर हमने पहले बिजनेस में यूज किया और दो साल बाद उसको ओके घर पे शिफ्ट किया तो, या किसी को दे दिया तो। भाई साहब जब भी आप बिजनेस से असेट निकालोगे जिसके आईटीसी लिए है, वो असेट सप्लाई मान लिया जाएगा, उसका वैल्यूएशन होगा, और उसका वैल्यूएशन यहाँ पे ओके सीजीएसटी रूल के हिसाब से रूल 27, 28, 29 आगे हम पढ़ेंगे, ये रूल को अप्लाई करके वैल्यूएशन होगा, पर वैल्यूएशन तो होगा भाई। और आपको अभी बता देता हूं, अगर पैरा वन की केस है, क्योंकि तुम्हारा इनवॉइस तो नहीं बना क्योंकि फ्री है, पर तुमने आईटीसी लिया होता, फ्री दे दिया, तो इसका वैल्यूएशन रूल थर्टी से होता है। अभी बता देता हूं अब कैसा होता है, रूल थर्टी में देखेंगे। आई होप यू अंडरस्टूड. तो लोग जो है अब आईफोन वगैरह इनके भी लेते हैं पर्सनल पर्पस पे, पर डिपार्टमेंट अब छोटी छोटी बातों को इग्नोर कर देता है, छोटे छोटे बातों को इग्नोर कर देता है। तो ये था permanent transfer of business asset. Example one, V Smart Private Limited has purchased a new projector. The existing old existing old projector are donated to trust on which ITC was taken. ITC was taken at the time of purchase. Whether treated as supply and liable to GST? Yes. यहाँ लिख दो yes. Okay, ये सप्लाई है, liable to GST है as per para one. Okay, ये सप्लाई माना जाएगा। Example number two, V Smart Private Limited purchase a car for business use. After two years, transfer car for personal consumption to use at home. No ITC taken on car. Will transaction be treated as supply? No, ITC नहीं लिया और मैंने उसको कहीं पे भी शिफ्ट कर दिया, गवर्नमेंट को कोई दिक्कत नहीं। गवर्नमेंट कहती है आईटीसी नहीं लिया ना, जीएसटी के कॉन्टेक्स्ट में हमें कोई प्रॉब्लम नहीं। इनकम टैक्स में तुम्हारा क्या है वो तुम देखते बैठो, अकाउंटिंग पॉलिसी क्या है तुम देखते बैठो। जहां तक इन जीएसटी की बात है, हमें कोई दिक्कत नहीं अगर आईटीसी तुमने नहीं लिया होगा। ओके, तो ये था पैरा वन शेड्यूल वन। इसका स्कोप बहुत ज्यादा है। बिजनेस से असेट गायब हुआ फ्री, जिसके आईटीसी लिए, एक लाइन में समझ लो, कोई भी पर्पस के लिए गायब हुआ होगा, परमानेंट डिस्पोज हुआ होगा, भाई साहब तुम्हें सप्लाई ट्रीट करके रूल थर्टी के हिसाब से वैल्यूएशन करके जीएसटी देना पड़ेगा। समझा क्या? समझा होगा जिसको, जितने भी स्टूडेंट ने समझा होगा तो फटाफट वन टाइप कीजिएगा, फटाफट वन टाइप कीजिएगा। डन। ये था विदाउट कंसिडरेशन पैरा वन, ठीक है। और पैरा वन में ये प्लानिंग होता है बेटा, बहुत से लोग फिर कैश में बेच देते हैं बिजनेस असेट, जीएसटी आता है इसलिए कैश में बेच के बुक्स में रखते हैं पर बेच के बेच देते हैं। अब इतना डिपार्टमेंट को पता चलना मुश्किल ही है, ठीक है। लॉ बन जाता है, फॉलो करना कभी-कभी इतना प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं होता है, पर एज अ कंसल्टेंट हमें लॉ, हमें लॉ पता होना चाहिए। एज अ कंसल्टेंट हमने उस बंदे को बता देना चाहिए, देख भाई ऐसा ऐसा है, ओके, जब भी पकड़े जाएगा तो अभी जीएसटी दे दे, नहीं तो पकड़े गया तो पूरी बारात आएगी, ओके, तो ध्यान रख। तो इस तरह से पैरा वन हमने कंप्लीट किया। अब आते हैं पैरा टू पे, ठीक है, पैरा टू पे आते हैं। <clears throat> सप्लाई ऑफ गुड्स और सर्विसेज और both, very very important para for exam. भाई साहब ये आपके प्रैक्टिकल लाइफ में भी बहुत इंपॉर्टेंट पैरा है। और para two of schedule one without consideration वाला, नो डाउट ये जो भी ट्रांजेक्शन हो रहे हैं ये विदाउट कंसिडरेशन हो रहे हैं, ये ध्यान में रख के चलना है क्योंकि हम शेड्यूल वन में पैरा टू देख रहे हैं, विदाउट कंसिडरेशन हो रहे हैं। सप्लाई ऑफ गुड्स और सर्विसेज और बोथ बिटवीन रिलेटेड पर्सन या between distinct person as specified in section 25 when made in the course or furtherance of business। और ये फ्री होगा, ये विदाउट कंसिडरेशन होगा, या कंबाइन करके आपको फिर से लिखना है तो लिख देना, विदाउट कंसिडरेशन होगा तो उसे सप्लाई माना जाएगा और जीएसटी आएगा। स्टेप नंबर वन, बहुत सिंपल वे में, अगर आपने रिलेटेड पर्सन को फ्री दिया होगा, रिलेटेड पर्सन को फ्री दिया होगा तो वो सिचुएशन में उस पर जीएसटी आएगा, सप्लाई कहा जाएगा। पैरा टू की खास बात अगर आप देखते हो तो पैरा टू में अगर आपके ट्रांजैक्शन रिलेटेड है या डिस्टिंक्ट पर्सन ट्रांजैक्शन है तो ये केस में उन्होंने ये कहीं नहीं कहा है कि आईटीसी लिया है क्या, नहीं लिया है क्या, उससे कोई लेना नहीं देना नहीं। आपके बिजनेस का कोई भी गुड्स, आपके बिजनेस की कोई भी सर्विसेज आप अपने रिलेटेड को फ्री देते हो, कम ऑन, रिलेटेड को फ्री देते हो, तो वो सिचुएशन में वो रिलेटेड पर्सन को जो आपने फ्री गुड्स और सर्विस दिया उस पे जीएसटी आएगा। डिटेल एनालिसिस में जाएंगे, प्लीज़ जब तक मेरा डिस्कशन खत्म नहीं होता है तब तक कोई सवाल आप नहीं पूछोगे।
ओके ओके, कोई सवाल नहीं पूछोगे और बिन इन बिटवीन ओके आप कोई भी टाइम पास नहीं करोगे, कोई भी थॉट आपके दिमाग में नहीं आएगा। बहुत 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 इंपॉर्टेंट डिस्कशन। चलिए नाउ <clears throat> एग्जाम्पल की शुरुआत एक स्टोरी लाइन से करते हैं तो आपको कॉन्सेप्ट समझने में आसानी होगी। पुणे में एक सॉफ्टवेयर कंपनी थी और उनकी ही हंड्रेड परसेंट सब्सिडी, वो सब्सिडरी थी हंड्रेड परसेंट, और वो जो थी यहाँ पे बेंगलोर में थी। सिचुएशन ऐसी हुई कि पुणे में जो सॉफ्टवेयर कंपनी थी उनके पास प्रोजेक्ट अभी फ़िलहाल नहीं थे, और बेंगलोर की सब्सिडरी के पास प्रोजेक्ट थे। पुणे में सेवेंटी एम्प्लॉयज़ थे और वो सेवेंटी एम्प्लॉयज़ खाली बैठे थे, और रियल केस है मैं जो आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। सेवेंटी एम्प्लॉयज़ खाली बैठे थे, पुणे के सेवेंटी एम्प्लॉयज़ खाली बैठे, करे क्या? तो यहाँ पे इन्होंने सत्तर एम्प्लॉयज़ को भेज दिया बैंगलोर कि जाओ सब्सिडरी, अपनी सब्सिडरी हंड्रेड परसेंट, और ये हंड्रेड परसेंट अपनी सब्सिडरी है तो जाओ वहाँ पे और बिजनेस वहाँ का प्रोजेक्ट हैंडल करो। यहाँ से बैंगलोर वो सत्तर एम्प्लॉय शिफ्ट हो गए तीन महीने के लिए, ठीक है। नाउ हुआ क्या, जब तीन महीने के लिए शिफ्ट होने के बाद डिपार्टमेंट को ये बात पता चली, कहीं से इंफॉर्मेशन आ गई होगी डिपार्टमेंट को, तो डिपार्टमेंट ने स्क्रूटिनी कैरी आउट किया और डिपार्टमेंट को डिपार्टमेंट को मेल में कहीं मिल गया था ये शिफ्टिंग हुआ करके, और होल्डिंग कंपनी ने सब्सिडरी कंपनी को सत्तर एम्प्लॉय ऐसे फ्री सप्लाई किए। ठीक है भाई, अब हमारे यहाँ खाली बैठे तुम्हारा प्रोजेक्ट कर लो, फ्री सप्लाई किए। तो डिपार्टमेंट ने शो कॉज नोटिस इशू किया और डिपार्टमेंट ने कहा शो कॉज, हम आपने जो ये सत्तर एम्प्लॉय अपने सब्सिडरी को बैंगलोर में प्रोवाइड किए, ये supply of service under para two without consideration to related person in the course of business क्यों न माना जाए, और ये सत्तर एम्प्लॉय की तीन महीने की सैलरी जो भी अमाउंट आई होगी उस पर जीएसटी क्यों ना लगाया जाए। कंपनी सरप्राइज होगी, भाई साहब खाली बैठे थे क्या करते थे, भेज दिए सब्सिडरी में, तुमने भेजे होगे सब्सिडरी में भाई रिलेटेड को, लेकिन पैरा टू ट्रिग हो जाएगा। आपने कोई भी गुड्स या सर्विस दी अपने रिलेटेड को free of cost, free of cost, तो उस पर जीएसटी आएगा भाई, अगर वो in the course of business दी होगी। यस बेटा, शो कॉज नोटिस आई, मुझे याद है उनके डायरेक्टर मेरे पास आए, अब वो तो लेमैन थे, वो तो कहते सर इसमें जीएसटी कहाँ से आ गया? मैंने कहा जीएसटी लगता है, पैरा टू के हिसाब से वो सिचुएशन में जीएसटी लगता है। आपने अपना वर्कफोर्स उधर प्रोवाइड किया, सब्सिडरी किया, इवन दो आपकी हंड्रेड परसेंट सब्सिडरी थी, ओके, आपकी फैमिली के लोग डायरेक्टर थे, उसको जीएसटी लॉ को लेना देना नहीं, उसमें जीएसटी आएगा। ओके, रिलेटेड पर्सन सेम अगर आपने डीम डिस्टिंक्ट पर्सन सेक्शन 25 के उनको दिया होगा तो वो केस में भी जीएसटी आएगा in the course of business. अब एक नया टर्म पिक्चर में आएगा, डीम डिस्टिंक्ट पर्सन। तो दोस्तों इसको डिटेल में जाने के पहले दो टर्म को हम एनालाइज करेंगे। पहला रिलेटेड पर्सन ओके, और दूसरा डीम्ड डिस्टिंक्ट पर्सन। अब एक सवाल आपके दिमाग में आना चाहिए कि रिलेटेड मतलब क्या, क्योंकि वैसे तो फ्री सप्लाई पे जीएसटी नहीं आता है, किसी को फ्री भी हमने दिया तो जीएसटी नहीं आता है, पर ये पैरा वन कह रहा है कि रिलेटेड को दिया तो जीएसटी आएगा, डिस्टिंक्ट पर्सन को दिया तो जीएसटी, जीएसटी आएगा, तो ये रिलेटेड है नहीं क्या? तो चलिए रिलेटेड का डेफिनेशन नीचे समझने की कोशिश करते हैं। Let's understand the term related person. अब related person, okay, who is under the influence of another person is called as related person, like member of same family or subsidiary or group of company, etc. But ये तो जनरल डेफिनेशन है। Okay, as per section, as per या एक्सप्लेनेशन लिख दो, explanation to section 15, okay, as per law related यानी क्या, GST law explanation to section 15 आगे आएगा, उसमें जीएसटी के हिसाब से रिलेटेड पर्सन डिफाइंड है। तो रिलेटेड पर्सन यानी क्या, चलो फटाफट देख लेते हैं, डेप्थ में जाने की इतनी जरूरत नहीं है। ओके, वैसे भी ये डेफिनेशन अगर आपका कस्टम्स हुआ होगा तो कस्टम्स में मैंने ले लिया रिलेटेड की डेफिनेशन अंडर रूल 10, और नहीं हुआ होगा आगे आप करोगे तो हम कस्टम में डेप्थ में देखेंगे। Section 15, person shall be deemed to related person if such persons are officers or directors of one another company. मतलब कंपनी और डायरेक्टर रिलेटेड माने जाएंगे। ओके, ये रिलेटेड माने जाएंगे। अगर कंपनी ने डायरेक्टर को कोई सर्विस दे दी फ्री या अपने ऑफिसर को कोई सर्विस दे दी फ्री, तो कंपनी और डायरेक्टर्स ये एक में के रिलेटेड माने जाएंगे और वो केस में जीएसटी आ सकता है। कंपनी ने अपने डायरेक्टर या ऑफिसर को गुड्स दे दिया फ्री, तो वो रिलेटेड माने जाएंगे। तो पर्सन्स आर ऑफिसर्स और directors of one another's businesses, या दो कंपनी में कॉमन डायरेक्टर्स है तो दो कंपनी रिलेटेड मानी जाएगी। दूसरा, such persons are legally recognise as a partners. Such मतलब यहाँ पे सच का मतलब लिखना होगा, तो यहाँ पे सप्लायर एंड रिसिपिएंट लिख दो, such equals to supplier and recipient, जिसने गुड्स और सर्विस दिया और जिसने गुड्स और सर्विस लिया। Such person are legally recognise as a partner. समझ लो आप और मैं, मैं आपको सर्विस दे रहा हूं, फ्री दे रहा हूं, पर हम कहीं और बिजनेस में पार्टनर भी है, तो अगर हम कहीं और बिजनेस में पार्टनर है तो हम रिलेटेड हो जाएंगे, फिर फिर फ्री सर्विस पे जीएसटी आ जाएगा। हाँ, अगर हमारा कोई कनेक्शन ही नहीं है किसी ढंग से तो फिर फ्री सप्लाई पे जीएसटी नहीं आता है, पर अगर हम पार्टनर है तो फिर जीएसटी आ जाएगा। ये बात समझ में आई क्या आपको? ये बात समझ में आई क्या आपको? चलो, तो legally recognise as a partners हो गए, ओके, तो जीएसटी आ जाएगा। Such persons are employer and employee. हाँ, आपके एम्प्लॉय भी रिलेटेड माने जाएंगे, ये क्लॉज बहुत इंपॉर्टेंट है। आपके एम्प्लॉय भी रिलेटेड माने जाएंगे, मतलब अगर आपने अपने एम्प्लॉय को कोई भी फ्री सर्विस दी एम्प्लॉयर ने, ओके, या कोई भी गुड्स फ्री दिया एम्प्लॉयर ने, तो वो रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन में आ सकता है। कोई सवाल नहीं, कोई क्वेश्चन नहीं, चुपचाप सुनते जाओ। बहुत सारे पैरामीटर पे हमें डिस्कशन करना है, ठीक है। तो अगर आप एम्प्लॉयर हो या एम्प्लॉय हो, ओके, और वो रिलेटेड हो गए, जैसे एक केस स्टडी लेना चाहूंगा, सूरत का कोई एक ज्वेलर्स था, बहुत पुरानी केस है, पांच छह साल पहले की, उसने अपने एम्प्लॉय को कार गिफ्ट दे दी फ्री।
बिजनेस खर्चा बताया, भाई कार तूने गिफ्ट दी फ्री अपने एम्प्लॉय को, वो रिलेटेड पार्टी माने जाएंगे, और जो कार तूने फ्री दिया उसके ऊपर जीएसटी आएगा। सर पर कार का आईटीसी नहीं लिया होगा, पैरा टू में आते हो तो कहीं नहीं लिखा है आईटीसी लिया है या नहीं लिया है, उससे कोई लेना देना नहीं है। पैरा टू में रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन या डिस्टिंक्ट पर्सन ट्रांजैक्शन ओके फ्री हुए कि जीएसटी आया। तो आज अगर आप कोई अपने एम्प्लॉय को गिफ्ट देते हो तो ख्याल रखना रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन में फंस जाओगे और फ्री भी दिया होगा तो जीएसटी आ सकता है। इसके कुछ एक्सेप्शन से आगे देखेंगे। Now next, a third person control, own, hold 25% voting stock और share in both of them. Both of them मतलब सप्लायर एंड रेसिपिएंट, लिख लो वहां पे। किसी तीसरे ने डायरेक्टली और इनडायरेक्टली सप्लायर और रेसिपिएंट के बीच में 25% से ज्यादा स्टेक रखा हुआ है तो रिलेटेड पार्टी माने जाएंगे। समझ लो, एग्जाम्पल लो, ओके, कोई एक्स वाई जेड क्लास है, फेमस क्लास है, और एक वी स्मार्ट एकेडमी है, और दोनों में 25% से ज्यादा स्टेक वेदांतु ने रखा हुआ है, बायजू ने रखा हुआ है। अब बायजू की कैपेसिटी नहीं, पर एग्जाम्पल ले रहा हूँ। ओके, जैसे बायजू ने आकाश को एक्वायर किया, वी स्मार्ट को एक्वायर कर लिया, आकाश में एक्विजिशन ले लिया यहाँ पे 80-90%, वी स्मार्ट में एक्विजिशन ले लिया 25% से ज्यादा। अब दोनों में ये जो है कंट्रोल बायजू ने ले लिया। तो ऐसे केस में अगर तीसरे ने आकाश और यहाँ पे वी स्मार्ट 25% से ज्यादा स्टेक लिया हुआ है दोनों में, तो आकाश और वी स्मार्ट रिलेटेड माने जाएंगे। इसलिए वी स्मार्ट कोई भी सर्विस आकाश को देगा या आकाश कोई भी सर्विस वी स्मार्ट को देगा तो वो रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन माना जाएगा तीसरे के वजह से। दूसरा एग्जाम्पल जो आपकी डे टू डे लाइफ का बताता हूँ। ओके, दूसरा एग्जाम्पल यहाँ पे अगर हम ले तो ओके, मैं और मेरा साला, ये तो बहुत ही फालतू एग्जाम्पल और लेना चाहता हूँ। मैं और मेरा साला हम रिलेटेड है, कैसे? क्योंकि मेरे वाइफ का स्टेक मेरे इसमें तो 100% है, मेरे साले में भी 25% से ज्यादा है, तो मेरे वाइफ के वजह से मैं और मेरा साला जो है रिलेटेड है। हम दोनों कभी पार्टी मनाने गए, दोनों ओके पार्टी मना रहे हैं, मैंने उसको फ्री दिया। ओके, <laughs> अगर टेक्निकली देखा जाए जीएसटी के कॉन्टेक्स्ट में तो मैंने पार्टी में उसको कुछ फ्री पार्टी दिया तो जीएसटी आ जाएगा, हम रिलेटेड है। फालतू एग्जाम्पल है पर समझने के लिए दिया है। ओके, तो अब ऐसे किस केस में यहाँ पे रिलेटेड माना जाएगा किसी तीसरे के वजह से। One of them control directly indirectly others holding and subsidiary company, एक का दूसरे पे कंट्रोल है होल्डिंग एंड सब्सिडरी कंपनी, ये भी रिलेटेड माने जाएंगे। Next, third person control directly indirectly both of them, third person controls the directly indirectly both of them. अब ये वाले ऊपर क्लॉज में फर्क क्या है, तीसरे पर्सन का स्टेक नहीं है, ऊपर में डायरेक्ट स्टेक है, इसमें स्टेक नहीं है पर फंडिंग है, और दोनों को फंडिंग किया है, तो किसी तीसरे का फंडिंग दोनों में होने की वजह से कंट्रोल हो रहा है उसका। ओके।
तो किसी तीसरे का, सुनो, किसी तीसरे का कंट्रोल हमारे में दोनों में होगा तो हम दोनों रिलेटेड माने जाएंगे। Such person together control directly indirectly third person, हम दोनों मिलकर किसी थर्ड को कंट्रोल कर रहे तो हम रिलेटेड माने जाएंगे। Such person are member of same family, okay, such person are member of same family and one of them is sole agent या सोल डिस्ट्रीब्यूटर और सोल कंसेशनर ऑफ अदर। ये लास्ट वाला पॉइंट समझ लो। अगर आप कस्टम लॉ पढ़ते हो, पढ़ने वाले हो, जो भी हो, कस्टम्स में ये कहा गया है कि सोल एजेंट या सोल डिस्ट्रीब्यूटर या सोल कंसेशनर ये रिलेटेड तभी बोलेंगे if any of the aforesaid criteria is fulfil. Custom में पढ़ोगे कि एजेंट, सोल एजेंट वैसे रिलेटेड नहीं, पर सोल एजेंट के साथ साथ वो यहाँ पे ऑफिसर डायरेक्टर होगा, पार्टनर होगा, कंट्रोल होगा, तो ही रिलेटेड माना जाएगा। पर जीएसटी में ऐसा नहीं है। जीएसटी में मियरली सोल एजेंट होगा, सोल डिस्ट्रीब्यूटर होगा, सोल कंसेशनर होगा, तो रिलेटेड माना जाएगा। यहां पे इंडस्ट्री को बहुत बड़ा प्रॉब्लम है, क्योंकि क्या हो जाता है, ओके, सोल एजेंसी देना, सोल डिस्ट्रीब्यूटरशिप देना है नॉर्मल बिजनेस ट्रांजेक्शन है, और अगर आपने सोल डिस्ट्रीब्यूटरशिप दे दी तो आप रिलेटेड ट्रांजेक्शन में फंस जाते हो, जिसमें वैल्यूएशन में भी बहुत दिक्कत जाती है आपको। ओके, और इंडस्ट्री इसको बहुत अपोज कर रही है कि sole distributor, just sole distributor, sole agent और सोल कंसेशनर होने से हम रिलेटेड कैसे हुए। ओके, कुछ तो और होना चाहिए, पर नहीं, जीएसटी में गवर्नमेंट नहीं मान रही है। जीएसटी में कह रही है कि जस्ट सोल डिस्ट्रीब्यूटर भी हो गया तो भी आप रिलेटेड माने जाओगे। थोड़ा मैं सेम फैमिली के डेफिनेशन पे आऊंगा। नीचे आप अगर सेम फैमिली के डेफिनेशन में आते हो, okay, family section 249 family means, देखो spouse and children of a person. अब भाई आप सेम फैमिली के हो और in the course of business, ये ख्याल रखना, ये ख्याल रखना, ओके, फैमिली पर्सन भी रिलेटेड है, पर सप्लाई तभी बोला जाएगा अगर मैं मेरे फैमिली पर्सन को कोई गुड्स और सर्विस दे रहा हूं, in the course of business दे रहा हूं, तो रिलेटेड माना जाएगा। ओके, मैं मेरे फैमिली पर्सन को बहुत फ्री सर्विस देता हूं, मेरे बेटे को देता हूं, ओके, मेरे पेरेंट्स को देता हूं, मेरे वाइफ को देता हूं, बहुत सारी फ्री सर्विसेज देता हूं, तो क्या सब भी जीएसटी में आएगा? नहीं, वो गुड्स और सर्विसेज जो in the course of business दी गई फ्री, उस पर जीएसटी आएगा। Sir example, example my wife is interior decorator और मैं उसके जीएसटी के रिटर्न फाइल कर रहा हूं। अब जीएसटी के रिटर्न फाइल करना और प्यार करना दोनों में फर्क है। जीएसटी के रिटर्न फाइल करना ये in the course of business है। अगर प्रैक्टिकली और मैं ऑनेस्टली गवर्नमेंट को कहूं तो मुझे जीएसटी देना पड़ेगा, इवन दो मैंने मेरे वाइफ को फ्री सर्विस दी, क्योंकि वो in the course of her business है, in the course of my business है। ओके, तो वो ओके जीएसटी के इसमें आएगा। तो यहां पे ध्यान रहे कि फैमिली में भी अगर हम सप्लाई कर रहे हैं और वो in the course of business supply कर रहे हैं तो उसके ऊपर जीएसटी आएगा। पर फैमिली यानी क्या? ओके, फैमिली यानी क्या? डेफिनेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। फैमिली यानी ओके स्पाउस और चिल्ड्रन, ये तो ओके आपके फैमिली मेंबर ही बोले जाएंगे।
दूसरा, parents, grandparents, brother, sister of a person, if they are wholly dependent on the said person, तो ही रिलेटेड बोले जाएंगे। Very very important. Parent, grandparent, brother और सिस्टर, ये चार लोग रिलेटेड तभी बोले जाएंगे जब वो डिपेंडेंट हो गए। सर डिपेंडेंट में इमोशनली या फाइनेंशियली लिखना होगा तो फाइनेंशियली डिपेंडेंट, इमोशनली नहीं। ओके, मतलब स्पाउस और चिल्ड्रन वो डिपेंडेंट हो या ना हो वो तो ऑलवेज रिलेटेड बोले जाएंगे, फिर आप पे डिपेंडेंट हो या ना हो। लेकिन parents, grandparents, brother, sister ये रिलेटेड तभी बोले जाएंगे अगर वो आप पे डिपेंडेंट हो गए तो, फाइनेंशियली डिपेंडेंट हो गए तो। ओके, तो फैमिली की डेफिनेशन हमने देखी और ये रिलेटेड की डेफिनेशन हमने देखी। भाई रिलेटेड की डेफिनेशन समझोगी तो फटाफट बताओ। ओके कहो, आर लिखो फटाफट, चलो आर लिखो फटाफट। चलिए दोस्तों आज का सेशन यही एंड करते हैं। आई होप आज का सेशन आपको अच्छा लगा होगा। जो भी मैंने होमवर्क दिया वो होमवर्क कीजिएगा, एक बार ज़रूर पढ़िएगा, फिर डिस्कशन को हम आगे बढ़ाएंगे और यस इसी तरह से फटाफट ओके हम हमारा डिस्कशन को कंप्लीट करेंगे। तो yes, good day, good night to all of you. आज का दिन आपका बहुत अच्छा रहे। Thank you, thank you so much.